जय हिंद दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका एलसीएम एचसीएफ का ये हम सेशन लेकर आए हैं। ssc gd का प्रीवियस एक क्वेश्चन होगा, जो कि आपको 2024 में जो क्वेश्चन पूछा गया था सारे क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। All Shift होगा ssc gd का, ठीक है, जो कि लगभग उनचालीस हज़ार के आसपास वैकेंसी है, वैकेंसी इंक्रीज भी हो सकती है। अब अच्छे से तैयारी करेंगे तो ssc gd का एग्जाम आपका आसानी से निकल सकता है, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं एलसीएम एचसीएफ का। शुरुआत से देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए क्या है पहला क्वेश्चन आपका। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि 18, 24 और 36 का लघुत्तम समावर्तक कितना होगा। लघुत्तम समावर्तक मतलब हो गया कि एलसीएम पूछा कितना होगा, ठीक है। तो एलसीएम पूछा है कितना होगा। तो सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल देख लीजिए यहाँ पे एलसीएम का, फिर आपको हम बताते हैं कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। जैसे मान कर चलिए 5 है, 10 है, 20 है, 30 है, इसका एलसीएम निकालना होगा, ठीक है। जैसे 3 है, 6 है, 12 है, 24 है, इसका एलसीएम कितना होगा आपको, ठीक है। 12 है, 24 है, ठीक है, 72 है, इसका एलसीएम कैसे निकालेंगे हम। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ से, यदि इसको ध्यान से देखते हैं तो एलसीएम आपका आसान हो जाएगा आपके लिए। देखिए क्या है कि सबसे छोटा यदि संख्या 5 है, 5 किसी को विभाजित करे, मतलब किसी भी संख्या को छोटा वाला यदि बड़ा को विभाजित करता है, इस 5 को हटा दीजिए आप। 10 किसी को विभाजित कर रहा, 10 20 को कर रहा, 30 को, 30 को भी कर रहा, तो 10 को हटा दीजिए। 20 और 30, 20 किसी को कर रहा विभाजित नहीं कर रहा है, तो इस दोनों का आप एलसीएम यदि निकालेंगे तो इसका एलसीएम आएगा आपको कितना आएगा, 60 आएगा। कितना आएगा आपको, 60 आएगा। इसका एलसीएम कितना आ जाएगा हमारा, 60 आ जाएगा, ठीक है। अब निकाल कर देख सकते हैं यहाँ से, जो अब जो बच जाएगा उसका हम एलसीएम निकाल लेंगे। जैसे 20 और 30 का बचा कितना से देंगे, 2 से देंगे, ये हो गया 10, ये हो गया 15 आपको, ठीक है। अब 5 से देख सकते हैं यहाँ पे, पाँच दूनी दस, पाँच दिया पंद्रह, कितना हो गया, पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस दिया, कितना हो गया आपको, 60 हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। तो आप क्या करिए, जितना डाटा कटेगा उसको काट लेना है, जो बचेगा उसको क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। अब देखिए 3 इसको विभाजित कर रहा हटा दीजिए, इसको 6 12 को कर रहा हटा दीजिए, 12 24 को कर रहा हटा दीजिए, बचा कितना आपका एल 24 बचा, ये हमारा क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा, 24 हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा, 24 हो जाएगा। आप देखिए 12 किसको कर रहा है, 24 को विभाजित कर रहा है, 24 72 को विभाजित कर रहा है, बचा कितना 72, हमारा एलसीएम कितना हो जाएगा, ये 72 हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा, 72 हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन क्या है, आपको 18 है, फिर 24 है, फिर क्या आपको 36 है, तो इसका एलसीएम पूछा आपको कितना होगा। तो चलिए इसका एलसीएम देखिए कैसे निकालेंगे। 18 36 को विभाजित कर रहा है, छोटा संख्या को हमेशा हटा देंगे, बचा कितना आपको 24 और 36 बचा, 24 और 36 बचा, तो इसका एलसीएम निकाल लीजिए आप, कितना हो जाएगा आपको, 2 से भागा दीजिए 12 हो जाएगा, ये 18 हो जाएगा, फिर 2 से दीजिए कितना होगा, ये 2 6 हो जाएगा, ये दोनों 18 हो जाएगा, फिर 3 से दीजिए कितना हो गया, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ हो गया, कितना हो गया, दो दूनी चार तिया बारह, दूनी चौबीस तिया कितना हो गया 72, इसका आंसर हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा आपको 72 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपको 3 हो जाएगा। एक और तरीका देख लीजिए, 18 तो कट ही जाएगा, 18 तो कट ही जाएगा, बचेगा 24 और 36, इसमें से बड़ा संख्या कौन है, 36 है, छत्तीस का पहाड़ा पढ़िए आप, छत्तीस का पहला बाल पढ़ेंगे तो चौबीस और छत्तीस से कटेगा, चौबीस से नहीं कटेगा, छत्तीस से कट जाएगा। और छत्तीस को दो बार पढ़िए, छत्तीस दूनी बहत्तर, क्या चौबीस से बहत्तर को काट रहा है? काट रहा, तो वही आपका एलसीएम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो पाँच आठ पंद्रह को का गुणज हो? तो पंद्रह इसका जो गुणज पूछ रहा है, इसका जो गुणज पूछ रहा है, ये जो गुणज है ना, तो ये गुणज ही आपका क्या होगा, इसका एलसीएम होगा। गुणज निकालने के लिए आपको क्या निकालना होगा, एलसीएम होगा। तो एलसीएम का डिफिनेशन क्या होता है कि वह सबसे छोटी संख्या जो दी गई संख्या से पूर्णतः विभाजित हो। इसका मतलब है कि पाँच आठ और पंद्रह से विभाजित होने वाला सबसे छोटा संख्या कौन सा होगा। तो इसका मतलब आपका एलसीएम निकाल लीजिए, जैसे पाँच है, आठ है, पंद्रह है, इसका एलसीएम निकालेंगे तो पाँच से किसको काट देगा, पंद्रह को काट देगा, तो बचा आपका आठ और पंद्रह। आठ और पंद्रह का एलसीएम निकालेंगे, आठ और पंद्रह किसी से कटेगा नहीं कटेगा, दोनों को गुना कर दीजिए आप, आठ गुना पंद्रह करेंगे कितना हो जाएगा आपको, एक सौ बीस हो जाएगा। एक सौ बीस हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, तीन नंबर हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो तेरह पंद्रह चार इक्कीस और दो का गुणज हो। तो आप देखिए यहाँ से क्या होगा, दो कट जाएगा आपका, दो चार को काट देगा, बचेगा आपके पास कितना आपको तेरह पंद्रह चार और इक्कीस, ठीक है। अब इसका एलसीएम निकाल लीजिए, तीन से करेंगे, ये हो गया तेरह हो गया, तीन पचे पंद्रह हो गया, ये हो गया चार, तीन सत्तर इक्कीस हो गया। अब किसी से तो कटेगा नहीं, तो इसका एलसीएम निकालिए। तो जब एलसीएम निकालते हैं, जब गुना करना हो तो ध्यान देखिएगा पहले किसको टारगेट करेंगे, गुना कर लिए, गुना आपको आसान हो जाएगा। सबसे पहले आपको टारगेट करना है पाँच का फैमिली, चार का फैमिली को। तो आप यहाँ देखिए पाँच और चार, पाँचों का बीस, बीस दिया साठ, आज सौ सत्तर बयालीस हो गया, चार सौ बीस इधर हो गया, गुना तेरह कर दीजिए, कितना हो जाएगा आपको, ये तेरह जीरो हो गया, तेरह दूनी छब्बीस हो गया, यहाँ से हो गया दो, तेरह चौका बावन दो कितना हो गया, बावन दो चौवन, चौवन सौ साठ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कहता है 120, 240 और 480 का एलसीएम कितना होगा। 120, 240 को काट देगा, तो छोटा वाला यदि बड़ा को काटा, छोटा वालों को हटा दीजिए। आप 120, 240 को काट दिया, 240 480 को काट देगा, ये भी कट जाएगा, बचेगा कितना आपको 480 बचेगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि 125, 75, 150 तथा 70 पूरी तरह से विभाज्य हो। क्या बोला हुआ, न्यूनतम संख्या कौन सी है जो 125, 75, 150 तथा 70 से विभाज्य हो? तो वह सबसे छोटी संख्या पूछ रहा, जो दिया गया संख्या से विभाजित होगा उसका एलसीएम निकालना है। तो यहाँ से देखिए आपको 75 हट जाएगा, चूंकि 75 डेढ़ सौ काटा हट जाएगा, बचेगा आपके पास क्या 125 बचेगा, फिर कितना बचेगा 150 बचेगा, फिर कितना बचेगा आपको 70 बचेगा। अब इसको पाँच से काट सकते हैं, पच्चीस पंचे सवा सौ हो गया, ठीक है।
तीस पंचे डेढ़ सौ हो गया, चौदह पंचे सत्तर हो गया, ठीक है। ये पाँच से काटेंगे, पच्चो पच्चीस हो गया, पाँच छः तीस हो गया, या फिर चौदह हो गया, ठीक है। अब दो से काट लीजिए, पाँच हो गया, दो तीन छः हो गया, दो सौ चौदह हो गया। तो सबसे पहले पाँच और दो का फैमिली को गुना कीजिए, टारगेट कीजिए, ताकि आपको गुना में आसानी हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये हो गया पच्चो पच्चीस दूनी पचास, पचास तिया डेढ़ सौ, डेढ़ सौ पचास, सात सौ पचास हो गया यहाँ पे। अब गुना सात कर दीजिए, कितना हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, सात पचास पैंतीस हो जाएगा, हासिल तीन हो गया, सात सत्तर उनचास, तीन कितना हो गया, बावन हो गया, बावन सौ पचास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा, एक नंबर हमारा ऑप्शन हो जाएगा आपका। अब देखिए सारा जो भी हम करा करवा रहे हैं ये टॉपिक वाइज है, जिस जिस टॉपिक से पढ़ा दिया पूछा गया एग्जाम में सारे टॉपिक वाइज है, ठीक है। SSC GD एग्जाम इसी बार जो एग्जाम हुआ था उसी का सारा क्वेश्चन आपका है। इसका पीडीएफ इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा देंगे, कल इवनिंग तक आपका अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से पीडीएफ इसका डाउनलोड कर लीजिएगा। इसी का जो हम सोल्यूशन कर रहे हैं इसी का पीपीटी, इसी का पीडीएफ मिल जाएगा आपको, है ना। अब देखिए क्या है कि निम्न में से वह न्यूनतम संख्या कौन सी है जो सत्ताईस, छत्तीस, छप्पन, बारह और दस से पूरी तरह विभाजित होगा, ठीक है। चलिए देखिए ये बारह तो हट जाएगा चूंकि बारह छत्तीस को काटा, बारह को हटा दीजिए, बच्चा आपके पास क्या आपको सत्ताईस, छत्तीस, छप्पन और दस बचा, ठीक है। चलिए दो से काटिए, ये हो गया आपको सत्ताईस हो गया, ये अट्ठारह हो जाएगा, ये आपको अट्ठाईस दूनी छप्पन हो जाएगा, ये हो गया पाँच हो जाएगा। फिर दो से कीजिए इसको, ये हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ये चौदह हो जाएगा, ये आपका पाँच हो जाएगा, ठीक है। फिर तीन से कर सकते हैं इसको, तीन नौ सत्ताईस हो गया, तीन तीन नौ हो गया, ये चौदह हो गया, ये आपका पाँच हो गया। फिर तीन से लगेगा एक बार, तीन तीन नौ, एक बार में चौदह, ये आप कितना हो गया आपको पाँच हो गया, ठीक है। अब यहाँ से गुना करेंगे, पहले पाँच को ले लीजिए, पाँच दूनी दस दूनी बीस तिया साठ तिया एक सौ अस्सी तिया पाँच सौ चालीस, ठीक है। एलसीएम कितना हो गया पाँच सौ चालीस और गुना चौदह, ठीक है। अब यहाँ से गुना कीजिए, क्योंकि पाँच और चार का यदि गुना करते हैं तो ये शून्य आने से क्या होता है, कैलकुलेशन थोड़ा सा हल्का हो जाता है। ये जीरो होगा ही, चौदह को चौके छप्पन हो गया, हासिल हो गया पाँच, चौदह पंचे सत्तर, पाँच कितना हो गया पचहत्तर, साठ आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वह न्यूनतम संख्या कौन सी है जिसे पंद्रह, अठारह, बीस, पचहत्तर से भाग लेने पर प्रत्येक दशा में कितना बचता है, शेष बचता है। यदि प्रत्येक दशा में शेष बचेगा, जो हमारा संख्या आएगा, तो संख्या देखिए क्या आएगा आप, तो दी गई संख्या का एलसीएम निकाल लीजिए आप, दी गई संख्या का एलसीएम।
अब प्लस समान शेष, इसको क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है, प्लस समान शेष हो गया। अब देखिए क्या होता है, जब 80 20 75 का हम एल पंद्रह का एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम निकालेंगे तो इससे कट जाएगा, तो कट जाएगा, लेकिन सवाल लास्ट में पूछा कितना बचना चाहिए, शेष चौदह बचना चाहिए, इस चौदह को जोड़ दीजिएगा तो हर बार आपका शेष कितना बचेगा, चौदह ही बचेगा। तो यहाँ से देखिए आपके क्या होगा, पंद्रह भी कट जाएगा, पंद्रह चूंकि पचहत्तर को काट रहा है, बीस अस्सी को काट रहा है, तो बचा आपके पास अस्सी और पचहत्तर बचा, अस्सी और क्या बचा आपको पचहत्तर बचा। आप इसका एलसीएम निकाल लीजिए, ठीक है, पाँच से काटेंगे, सोलह पंचे अस्सी हो गया, पंद्रह पचे पचहत्तर हो गया, ठीक है, अब तो नहीं कटेगा किसी से, सोलह पंचे अस्सी हो गया गुना पंद्रह हो गया, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, बारह सौ यहाँ से एलसीएम निकाला, तो एलसीएम यदि बारह सौ आ रहा तो इसका मतलब सबसे कट जाएगा। तो हमारा संख्या पूछा है तो प्रत्येक दशा में कितना बचना चाहिए, शेष चौदह बचना चाहिए, तो बारह सौ में क्या करेंगे, चौदह जोड़ देंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा आपको बारह सौ चौदह हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, एक नंबर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, क्या है, नौ बट्टे चार है, फिर इक्कीस बट्टे कितना आपको दस है, फिर तिरसठ बट्टे कितना है बीस है, इसका एलसीएम पूछा है, है ना। तो भिन्न वाले संख्या के एलसीएम निकालने के लिए क्या करना होगा, भिन्न वाले संख्या का एलसीएम क्या करना है आपको, अंश का एलसीएम बट्टे हर का एचसीएफ, ठीक है। और यदि आपका भिन्न वाले संख्या का एचसीएफ निकालना हो तो क्या करना होगा, अंश का एचसीएफ और हर का एलसीएम, हर के क्या निकाल लेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। अब चलिए यहाँ से देखिए दोनों आपका फॉर्मूला यहाँ पे हो गया, जो निकालना होगा अंश का वही निकाल लेंगे, बाकी बात नीचे उसका उल्टा कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से देखिए नौ इक्कीस तिरसठ का हमको एलसीएम निकालना है, ठीक है। तो एलसीएम निकालने के लिए नौ देखिए तिरसठ को कर रहा, इक्कीस भी तिरसठ को कर रहा है, तो तिरसठ हो गया आपका। एलसीएम कितना हो गया आपको, तिरसठ हो गया। चार दस बीस, तो एचसीएफ का मतलब होता है कि वह बड़ा सा बड़ा संख्या संख्या ढूंढिए जो दी गई संख्या को एक साथ काट दे, ठीक है, वह बड़ा संख्या होना चाहिए। तो चार दस बीस को काटने वाला सबसे बड़ा संख्या कौन होगा, दो होगा। तो चार दस बीस का एचसीएफ कितना आएगा, दो आएगा। तिरसठ बट्टे दो हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। देखिए यहाँ से, अब यहाँ से देखिए क्या है, ये आपका एक संख्या ये हो गया, एक संख्या ये हो गया और एक संख्या ये हो गया, इसका एलसीएम पूछा क्या होगा। तो सबसे पहले क्या है, देखिए यहाँ से दो पर पावर कितना आपको चार हो गया, तीन पे पावर कितना हो गया, तीन हो गया, फिर दो पे पावर कितना हो गया, पाँच हो गया, फिर बत्तीस को लिख सकते हैं दो पे पावर, दो पे पावर पाँच लिख लीजिए आप, बत्तीस हो जाएगा, और दो पे पावर पाँच इंटू दो पे पावर तीन पे पावर कितना हो गया आपको, छः हो गया। तो सबसे पहले क्या करेंगे, बेस कॉमन लेंगे। तो बेस देखिए यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है और यहाँ भी दो है, तीन संख्या है। एक संख्या आपका ये है, एक संख्या आपका ये है और एक संख्या आपका ये है। यहाँ भी बेस दो है, यहाँ भी बेस दो, यहाँ भी दो है, सभी जगह बेस कितना आपको दो दो कॉमन ले लीजिए। और इस पर क्या करना है कि हाईएस्ट पावर रखना है, मैक्सिमम पावर रखना है। तो मैक्सिमम पावर दो पर कितना, पाँच है, पाँच लिख लीजिए आपको, गुना तीन यहाँ भी है, तीन यहाँ है, मिनिमम दो जगह आपको कॉमन होना चाहिए, ठीक है। तीन हो गया तो मैक्सिमम पावर कितना आपको छः हो गया, यही इसका एलसीएम हो गया। इसके अलावा यदि यदि कोई कॉमन नहीं आता है, इसके अलावा और भी कोई ऐसा सवाल हो जिसमें कॉमन नहीं आएगा, उसको इसमें क्या करेंगे, गुना कर देंगे, वही हमारा एलसीएम हो जाएगा। दो पे पावर पाँच, तीन पे पावर छः, ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब दशमलव वाले संख्या का एलसीएम देखिए कैसे निकालेंगे। जैसे 1.2 हो गया, 18 हो गया, दो हो गया और 2.5 हो गया, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो दशमलव के बाद मैक्सिमम डिजिट कितना है, एक है, यहाँ भी कितना एक है, यहाँ है दशमलव के बाद कोई भी, तो क्या करेंगे, सभी संख्या में दशमलव के बाद जितना हाईएस्ट डिजिट होगा उतना क्या करेंगे, पूरा करेंगे, जीरो बैठा के वन पॉइंट टू हो जाएगा। ये ये कितना होगा, अठारह पॉइंट जीरो हो जाएगा, ये टू पॉइंट जीरो हो जाएगा और ये कितना होगा, टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। चलिए दशमलव हटा दीजिए, हो जाएगा बारह, ये हो जाएगा एक सौ अस्सी, ये हो जाएगा बीस और ये हो जाएगा आपको पच्चीस, ठीक है। अब इसका एलसीएम पहले निकाल लीजिए आप, बीस तो कट जाएगा, इसको काट देगा, बारह भी काट देगा, बचेगा एक सौ अस्सी और पच्चीस का एलसीएम कितना होगा। से मेरा एलसीएम अब निकाल लेते हैं कितना, एक सौ अस्सी और पच्चीस का एलसीएम निकालेंगे तो कितना हो जाएगा आपको, पाँच से यदि देते हैं ये हो गया पाँच से पंद्रह, पाँच चौक तीस, पचो पच्चीस। अब तो किसी से कटेगा नहीं तो एलसीएम कितना हो जाएगा आपको, छः पंचे तीस हो गया, आप पाँच तिया पंद्रह, तीन अठारह गुना पाँच, अठारह पंचे नब्बे, कितना हो गया एलसीएम कितना आ गया, नौ सौ आ गया। तो जब एलसीएम नौ सौ आ गया तो कितना अंक के बाद दशमलव है, देखिएगा कितना अंक के बाद है, एक अंक के बाद दशमलव है, एक अंक के बाद बैठा दीजिए नब्बे, इसका क्या हो जाएगा नब्बे हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा चार हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए क्या है सवाल कि वह सबसे छोटा पूर्ण वर्ग संख्या कौन से जो और चार और तीन से दोनों से विभाज्य। पूर्ण वर्ग संख्या मतलब हो गया कि जो जिसका वर्गमूल पूरा पूरा निकले, तो उनचास का भी वर्गमूल निकलेगा, पच्चीस का भी, छत्तीस का भी, सोलह का भी, लेकिन चार और तीन से कटना चाहिए, चार और तीन से कटना चाहिए तो कौन संख्या होगा, चार तीन से कटने वाला छत्तीस है। ये तो ऑप्शन हो गया, लेकिन बनाएंगे कैसे वो देखिए आपको, चार और तीन हो गया, इसका एलसीएम कितना होगा, एलसीएम कितना हो जाएगा, चार गुना कितना हो गया आपको तीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा आपको चार और तीन हो जाएगा, ठीक है, दोनों से विभाज्य होगा, चार और तीन हो गया। अब ध्यान दीजिएगा, चार और तीन हो गया तो चार तिया बारह हो गया, तो ये बारह है आपका पूर्ण वर्ग संख्या, पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है तो नहीं है तो इसका गुणनखंड करेंगे तो ये हो गया कितना, दो गुना दो गुना तीन हो गया। अब यहाँ से देखिए किसका पेयर नहीं है, जिसका देखिए चार का तो गुणनखंड किए थे आपका यह अभाज्य संख्या के तौर अभाज्य संख्या के रूप में गुणनखंड करेंगे हम, अभाज्य संख्या के रूप में करेंगे तो ये हो गया दो गुना दो, तो तीन का पेयर नहीं तो जबरदस्ती तीन का तीन लगा दीजिए, तो यही हमारा क्या हो गया, पूर्ण पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगा, जिसका ठीक है पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगा। जिसका पेयर नहीं लगेगा उसका पेयर हम क्या करेंगे, जबरदस्ती लगा के गुना कर देंगे। ये हो गया दो दूनी चार तिया बारह तिया कितना हो गया आपको छत्तीस हो गया। और भी ऐसा सवाल हो एलसीएम निकाल लेना है, निकालने के बाद क्या करेंगे उसको गुणनखंड के रूप में लिख देंगे, जिसका पेयर लगा होगा उसका छोड़ देंगे, जिसका पेयर नहीं लगा होगा उसका पेयर लगा के आपस में गुना करेंगे, हमारा परफेक्ट स्क्वायर जो संख्या होगा वो आपको निकल के आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि चार अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिसे पंद्रह, बीस, पच्चीस और तीस से पूर्णतः विभाजित हो, ठीक है, पंद्रह से बीस से पच्चीस से और तीस से पूर्णतः विभाजित हो, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ये है, और किससे कटना चाहिए आपको, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस से, तो अलग अलग करके भागा दीजिएगा तो दिक्कत होगा। आप इसका एलसीएम निकाल लीजिए, पंद्रह, बीस, पच्चीस और तीस का एलसीएम निकाल लीजिए, ठीक है, एलसीएम निकाल लेते हैं इसका। पाँच से काटेंगे कितना हो गया, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पचो पच्चीस, पाँच छः तीस हो गया। फिर तीन से कर लेते हैं, तीन का तीन, चार, पाँच, तीन दूनी छः हो गया। फिर दो से कर लीजिए, दो दूनी चार, पाँच, एक बार में हो गया। एलसीएम कितना हो गया, पाँच तिया पंद्रह दोनों तीस, तीस दूनी साठ, पंचे कितना हो गया तीन सौ, कितना हो गया आपको तीन सौ हो गया। तीन सौ से भागा दे देते हैं अब इसमें, अब तीन सौ भगा देंगे, देखते हैं कटता कि नहीं कटता है। तीन तिया कितना हो गया, नौ सौ हो गया। यहाँ से कितना बचा नाइन नाइन, फिर कितना तीन से भागा देंगे, तीन तिया कितना हो गया आपको नौ सौ हो गया, ये नाइन नाइन हो गया। अब देखिए शेष कितना बच रहा है, नाइन्टी नाइन बच रहा है, तो तीन सौ जब भगा दे रहे हैं तो कितना बच रहा है, नाइन्टी नाइन बच रहा है। इसको यदि हम हटा देंगे तो कोई भी शेष हमारा नहीं बचेगा, तो आपका जो संख्या बनेगा कितना बनेगा वो चार अंकों की बड़ी संख्या में निन्यानवे को यदि हम घटा देते हैं, निन्यानवे सौ ऐसी संख्या है, निन्यानवे सौ ऐसी चार अंकों की संख्या है जो किससे कटेगा, पंद्रह, बीस, पच्चीस और तीस से पूरा पूरा कट जाएगा। कौन कटने नहीं दे रहा था, निन्यानवे, निन्यानवे को घटा दीजिए हमारा वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि दो अभाज्य संख्या x और y, x less than का एलसीएम 145 है तो टेन एक्स माइनस वाई का मान कितना होगा। दो यदि दो अभाज्य संख्या होगा उसका जो एलसीएम होगा, ठीक है, हमेशा गुना होगा, ठीक है। मान के चलिए दो अभाज्य संख्या m और n है, इसका जब एलसीएम निकालेंगे तो क्या होगा, एलसीएम m इंटू एन होगा। ये m और n यदि आपका अभाज्य संख्या हो, ये यदि आपका अभाज्य संख्या हो, यदि ये दोनों अभाज्य संख्या हो, दोनों का गुणनफल हमारा क्या होगा, एलसीएम एचसीएफ होगा। चूंकि दो जब अभाज्य संख्या वो किसी से कटेगा ही नहीं, जब किसी से कटेगा नहीं तो उसका एलसीएम क्या होगा, दोनों का गुना हो जाएगा आपका।
एक सौ पैंतालीस का गुणनखंड करेंगे कितना हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच दूनी दस, पाँच नवा पैंतालीस, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच नवा पैंतालीस हो गया। अब देखिए ये भी अभाज्य संख्या है, ये भी प्राइम नंबर है, आपको प्राइम नंबर हमने क्लास करवा दिया है, ये भी आपको क्या है अभाज्य संख्या है। दोनों को गुना करने पर 145 आ रहा है। तो यहाँ से क्या बोला कि x लेस देन y है, x then y y है, इसका मतलब x का मान पाँच होगा, y का मान कितना होगा उनतीस होगा। तो किसका पूछा, टेन एक्स माइनस वाई पूछा है, तो कितना हो गया दस पचे पचास माइनस उनतीस, इक्कीस हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा ए हो जाएगा, इक्कीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता दो अभाज्य संख्याओं x और y का लघुत्तम समावर्तक 141 है तो y माइनस फाइव एक्स का मान कितना होगा। इसका गुणनखंड करना होगा 141 का, तीन से करेंगे ये कितना हो गया आपको तीन चौको बारह, तीन सत्ता इक्कीस। तो अब देखिए तीन भी अभाज्य संख्या है, सैंतालीस भी अभाज्य संख्या है, ठीक है। तो दोनों को गुना करने पे एक सौ इकतालीस आ रहा है, तो यहाँ से बोला है कि x लेस देन y होगा, ठीक है। तो x का मान तीन होगा, y का मान कितना होगा आपको सैंतालीस होगा। तो यहाँ क्या पूछा, y माइनस फाइव एक्स पूछा है, y का मान सैंतालीस हो गया और यहाँ से पाँच दिया कितना हो गया पंद्रह हो गया, आपका कितना हो गया बत्तीस हो जाएगा इसका आंसर, बत्तीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, इसका आंसर कितना हो जाएगा बत्तीस हो जाएगा। अब आइए एच सी एफ पे है ना, क्या बोला महत्तम समावर्तक, क्या निकालना आपको एच सी एफ निकालना। कितना आपको दो सौ अट्ठावन है, तीन सौ एक है और तीन सौ सतासी है, इसका एच सी एफ कितना होगा। तो निकालने का जरूरत नहीं है, जो दो नज़दीक का संख्या है उसका अंतर ले लीजिए आप। अब ये दोनों का अंतर ले लीजिए, तो 301 और दो सौ अट्ठावन का अंतर ले लीजिए आप। जैसे ही अंतर लेंगे कितना हो गया आपको, ये हो गया तीन हो गया, यहाँ बचा आपका नौ में से पाँच गया कितना हो गया चार, तैंतालीस हो गया। तैंतालीस यदि आ गया तो ऑप्शन में तैंतालीस दिया हुआ है, मार दीजिए आंसर, यही आपका आंसर हो जाएगा। यदि तैंतालीस के बाद कोई और होता, मान के तैंतालीस के अलावा कुछ और होता नहीं होता, अब तैंतालीस का गुणनखंड करते, तैंतालीस खुद अभाज्य संख्या, अब किसी से कटेगा नहीं, इसीलिए इसका एच सी एफ कितना होगा आपको तैंतालीस हो जाएगा। इसको भी तैंतालीस से काटिए, इसको भी तैंतालीस से काटिए, इसको भी तैंतालीस से काटिए, हंड्रेड परसेंट कटेगा आपका। इसका आंसर कितना हो जाएगा हमारा एक नंबर हो जाएगा। खाता कि अट्ठा बारह आठ चौबीस का एच सी एफ कितना होगा, क्या आपको बारह है, आठ है, चौबीस का एच सी एफ क्या होगा। अब यहाँ से ध्यान दीजिएगा, ऐसा संख्या ढूंढिए कि तीनों को एक साथ काट दे। ये हो गया चार तिया बारह, चार दूनी आठ, छः चौक चौबीस। अब किसी से कटेगा नहीं कटेगा, ये वाला पार्ट हमारा क्या होगा एच सी एफ हो जाएगा। एच सी एफ कितना हो जाएगा हमारा चार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा एक हो जाएगा।
अब देखिए क्या है कि चार बट्टे ग्यारह, सोलह बट्टे तैंतीस, इसका एच सी एफ निकालना है, ठीक है। एच सी एफ देखिए कितना होगा। अब देखिए ग्यारह और तैंतीस, तो इसका एलसीएम और इसका क्या है एच सी एफ, ऊपर वाले का एच सी एफ नीचे वाले का क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। तो ऊपर वाले का एच सी एफ निकालेंगे तो चार से दोनों कट जाएगा, सबसे बड़ा संख्या से चार से चार और सोलह दोनों कटेगा, तो एच सी एफ कितना होगा, ऊपर वाले का चार हो जाएगा। नीचे का एलसीएम निकालना तो ग्यारह से कट जाएगा तैंतीस, तैंतीस नीचे हो जाएगा, तो चार बटे तैंतीस हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पे क्या है, दो पे पावर तीन, तीन पे पावर पाँच, दो पे पावर चार, तीन पे पावर छः, इसका एच सी एफ निकालना है। तो एच सी एफ में क्या करेंगे, बेस कॉमन लेंगे। एच सी एफ में क्या होगा, बेस कॉमन होगा और मिनिमम पावर रखेंगे, जो कॉमन आएगा सिर्फ वही होगा, यदि कॉमन नहीं आता है तो छोड़ देंगे, ठीक है। तो यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, मिनिमम पावर कितना तीन है, यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है, मिनिमम पावर कितना पाँच है, यही हमारा क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कहाँ दिया हुआ, दो तीन पाँच, ये ऑप्शन नंबर आपका तीन नंबर में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि वह सबसे वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे अड़सठ, एक सौ दो और एक सौ छत्तीस का भाग देने पर प्रत्येक स्थिति में समान शेष बचता हो और शेष नहीं दिया हो। यदि प्रत्येक स्थिति में समान शेष बचे और शेषफल नहीं दिया हो तो यहाँ से क्या किया जाएगा, आपको ध्यान दीजिएगा, क्या आपको अड़सठ है, एक सौ दो है और एक सौ छत्तीस है। आप क्या करेंगे, लगातार दो संख्या के अंतर लेने के बाद एच सी एफ निकाल लेंगे उसका। तो यहाँ देखिए ये दोनों का पहले अंतर ले लीजिए, एक सौ दो और अड़सठ, इसका अंतर ले लीजिए। फिर ये दोनों का अंतर ले लीजिए, एक सौ छत्तीस और एक सौ दो। फिर यहाँ से अंतर ले लेंगे एक सौ छत्तीस और अड़सठ। अब चलिए यहाँ से अंतर ले लीजिए, ये कितना होगा, चार हो जाएगा, यहाँ पे चौंतीस हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, यहाँ पे चौंतीस हो जाएगा। अब यहाँ पे कितना होगा आपको, आठ सिक्स अड़सठ हो जाएगा। तो क्या हुआ, यहाँ पे चौंतीस आया, यहाँ भी चौंतीस आया, यहाँ पे कितना आया आपको, अड़सठ आया। तो एच सी एफ निकालना है, जो अंतर आएगा उसका करें क्या करेंगे, एच सी एफ निकाल लेंगे। ये दोनों का अंतर, ये दोनों का अंतर, फिर ये दोनों का अंतर आने के बाद उसका हम एच सी एफ निकालेंगे, वही हमारा आंसर होगा। चौंतीस से दोनों कट रहा है, ये ये और ये भी कट रहा है, तो अब किस कटेगा, नहीं कटेगा, हमारा ये वाला क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा। एच सी एफ कितना हो जाएगा हमारा, चौंतीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि चौवालीस आम एक सौ इक्कीस केले और ग्यारह सेब है, उन्हें कई पंक्तियों में इस प्रकार व्यवस्थित करना है कि प्रत्येक व्यक्ति में प्रत्येक संख्या फल हो और प्रत्येक पंक्ति में एक प्रकार का फल हो, पंक्तियों की न्यूनतम संख्या निकालना हो। यदि न्यूनतम संख्या निकालना हो, ठीक है, न्यूनतम संख्या ध्यान रखिएगा, न्यूनतम संख्या निकालना हो, इसको याद रखना आपको, न्यूनतम संख्या निकालना हो।
क्या करेंगे, एचसीएफ निकाल कर, एचसीएफ निकाल कर टोटल में भाग देंगे, टोटल में भाग देंगे। एक एग्जाम्पल में समझेंगे इसको, क्या करेंगे याद कर लेंगे, मतलब नोट आउट कर लीजिए इसको। न्यूनतम संख्या निकालना हो तो एचसीएफ निकाल कर टोटल में भाग देंगे। एक एग्जाम्पल तौर में समझते हैं कि आपके पास तीन बर्तन है, एक में बीस लीटर दूध है, एक में तीस लीटर दूध है, एक में चालीस लीटर दूध है। वो न्यूनतम बर्तन की संख्या ज्ञात कीजिए जो तीनों बर्तनों से दूध पूरा पूरा नापा जा सके, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसको नापने के लिए एक बर्तन चाहिए जो कि पूरा पूरा नाप सके, तो उसके लिए क्या करेंगे, बीस तीस चालीस का एचसीएफ निकालेंगे। एचसीएफ हमारा कितना हो जाएगा आपको, एचसीएफ हो जाएगा दस। अब दस लीटर वाला बर्तन है, इससे भी दूध निकालेंगे, इससे भी, इससे भी, तो दस लीटर दूध निकालिए, इसमें कितना बर्तन चाहिए, अब बीस में से दस से भागा देंगे, दो गो बर्तन चाहिए, इसमें दस से भागा देंगे तीन गो बर्तन चाहिए, इसमें दस से भागा देंगे चार गो बर्तन चाहिए। टोटल क्या गो बर्तन हो गया, चार तीन सात दो नौ गो बर्तन हो गया। तो आपको क्या कीजिए, चालीस तीस सत्तर, सत्तर बीस नब्बे में दस से भगा देंगे, नौ गो बर्तन आ जाएगा। फिर भी सेम क्वेश्चन यहाँ पे आपका क्या दिया हुआ है, चौवालीस हो गया, एक सौ इक्कीस हो गया और ग्यारह हो गया। सबसे पहले इसका एचसीएफ निकालेंगे, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह ग्यारह इक्कीस, एक बार में एचसीएफ मेरा कितना हो गया, ग्यारह हो गया। एचसीएफ कितना हो गया हमारा, ग्यारह हो गया। अब यहाँ से देखिए, यदि आपका एचसीएफ ग्यारह हो गया, अब यहाँ से हमको क्या निकालना है, संख्या निकालना है। तो संख्या निकालने के लिए तो देखिए क्या है आपको, चौवालीस है, एक सौ इक्कीस है और ग्यारह है, बटे कितना हो गया आपको, ग्यारह हो गया। इसमें भागा देंगे चार बार में, ये ग्यारह बार में, ये कितना एक बार में हो गया। टोटल कितना हो गया, ग्यारह चार पंद्रह, कितना हो गया आपको, सोलह हो गया। सोलह को हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, तीन हो जाएगा। एक साथ जोड़ के भी भगा दीजिए वही आ जाएगा, अलग अलग करके भगा दीजिएगा तभी वही आएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, विद्यार्थियों की वह अधिकतम संख्या ज्ञात कीजिए जिनके एक सौ एक हज़ार तीन और दो सत्ताईस सौ तीन कैंडी इस प्रकार बांटी जा सकती है कि प्रत्येक विद्यार्थी को चॉकलेट की समान संख्या मिले। तो यहाँ से आपको क्या करना है, जब आपको इस टाइप का सवाल हो, जो भी सवाल हो, बराबर हिस्सों में बांटना हो, तो आप उसका सिर्फ एचसीएफ निकाल लीजिए। आप आपका एक हज़ार तीन है और कितना आपको सत्ताईस सौ कितना आपको तीन है, कितना आपको सत्ताईस सौ तीन है। अब इसका एचसीएफ निकाल लीजिए। अब इसका एचसीएफ निकालेंगे, दोनों का अंतर ले लीजिए कितना होता है। ये हो गया सत्ताईस सौ तीन हो गया और एक हज़ार तीन हो गया, ये कितना हो गया, जीरो हो गया, जीरो हो गया, सात हो गया, सत्रह सौ हो गया। अब ये सत्रह सौ हो गया, तो सत्रह सौ ऑप्शन में है नहीं है, तो सब सत्रह सौ ऑप्शन में नहीं है, तो सत्रह सौ को कौन काट सकता है, जो काटेगा वही एचसीएफ हो जाएगा। कौन काटता, सत्रह काटा, यही आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब इसका एचसीएफ निकालिएगा तो टाइम तो लगेगा ही, दो से तीन मिनट तो लगेगा ही, कुछ करना नहीं है, दोनों का बीच का अंतर ले लीजिए। सत्रह सौ आया, क्या सत्रह सौ ऑप्शन में है, नहीं है, नहीं है तो सत्रह सौ को कौन काट काट सकता है, सत्रह काट सकता है, वही आपका आंसर हो जाएगा।
आपका यहाँ पे क्या है, चौरासी है, एक सौ छब्बीस है और एक सौ अड़सठ है, इसका एचसीएफ कितना होगा, ठीक है। आप यहाँ से दो संख्या का गैप ले लीजिए, आप इसका ले लीजिए या तो उसका ले लीजिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ अड़सठ और एक सौ छब्बीस का अंतर लीजिएगा, आठ में से छः गया दो हो गया, हो गया बयालीस। बयालीस ऑप्शन में है तो आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों का अंतर भी लेकर देखते हैं आपको, एक सौ छब्बीस और चौरासी का अंतर, ये हो गया दो हो गया आठ चार, बयालीस तो आ रहा, तो बयालीस आ रहा तो इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपको, चार हो जाएगा। ऐसे इस प्रकार का निकालने का आपको कोई ज़रूरत भी नहीं है आपको। अब देखिए क्या है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे साठ नब्बे को भाग देने पर प्रत्येक दशा में दो और तीन पर शेष बचता हो। आपको ये सबसे बड़ी संख्या है, जब बड़ी संख्या निकालना हो तो ये आपको एचसीएफ का क्वेश्चन हो गया, जब छोटी संख्या लिखा हो तो वो आपका एलसीएम निकालना हो, ठीक है। तो आप देखिए क्या है, साठ और नब्बे, तो यहाँ पे क्या है, शेष दिया हुआ है आपको। तो इससे पहले एक सवाल तो उसमें शेष दिया हुआ नहीं था, वहाँ पे क्या किए थे, संख्या का अंतर लेने के बाद जो इस जो अंतर आया था उसका हम क्या निकाले थे, एचसीएफ निकाले थे। अब यहाँ पे शेष अलग है तो इसका शेष दो है, इसका शेष तीन है, दोनों का अंतर ले लीजिए, हो जाएगा आपको अट्ठावन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा आपको सतासी हो जाएगा, सतासी हो जाएगा। अट्ठावन और सतासी के एचसीएफ निकालिए, तो काटने का यदि दिक्कत है दोनों का अंतर ले लीजिए, सबसे अच्छा तरीका, ठीक है। ये हो गया नौ आठ सत्रह हो गया, यहाँ सात उनतीस हो गया, उनतीस से दोनों कट जाएगा, यही हमारा एचसीएफ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। जब आपको दिक्कत हो रहा है कि हम किसी संख्या से काट नहीं पाएंगे तो वो दोनों संख्या का अंतर ले लीजिए आप, अंतर से कटेगा, अंतर से यदि नहीं करता है उसका गुणनखंड से जरूर कटेगा वो, ठीक है। चलिए, क्या आपको सत्ताईस बटे कितना हो गया आपको पचास है, नौ बटे बीस है, फिर छः बटे पच्चीस है, इसका आपको एचसीएफ निकालना है। जब इसका एचसीएफ निकालना हो तो इस वाले पार्ट का क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है, और इस वाले पार्ट का ऊपर वाले का क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। चलिए छः नौ सत्ताईस को कौन सा संख्या तीनों को विभाजित कर देगा, तीन है, तीन से सब कट जाएगा आपका। और एचसीएफ निकाल, एलसीएम निकालने के लिए पच्चीस तो पचास को काट देगा, बचेगा पचास और बीस का एलसीएम निकाल लीजिए आप, ठीक है। तो बीस है, पचास को काटेगा नहीं कटेगा, पचास का दोबारा आप टेबल पर ये कितना हो गया, सौ हो गया, सौ से बीस भी कट, सौ को बीस भी काटा, पचास भी काटा, इसलिए नीचे कितना हो जाएगा आपको सौ हो जाएगा, तीन बट्टा एक सौ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए क्या है कि तीन अलग अलग संख्याओं का एलसीएम 120 है, निम्नलिखित में से कौन सा संख्या महत्तम समावर्तक नहीं हो सकता है। ध्यान देखिएगा, जब एलसीएम हो और नीचे एचसीएफ हो, ये 100 परसेंट इसको विभाजित करेगा। 100 परसेंट क्या करेगा, विभाजित करेगा। जब ये विभाजित करेगा तो ध्यान रखिएगा जो विभाजित करेगा वो तो सही संख्या है, जो विभाजित करेगा वो हमारा एचसीएफ नहीं होगा। निम्नलिखित में कौन सा सभा कौन सा संख्या एचसीएफ नहीं हो सकता है? 120 को कौन काटेगा? ये भी काट रहा है, ये भी काट रहा है, ये भी काट रहा है, तो कौन नहीं काट रहा है? सोलह नहीं काटा, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। यहाँ पे इकतीस और तिहत्तर का एचसीएफ कितना होगा? अब ये बताइए, दोनों आभास संख्या है, दोनों क्या है आपको आभास संख्या है। जब दोनों आभास संख्या ये किसी से कटेगा ही नहीं, जब किसी से कटेगा ही नहीं, जब किसी से कटेगा नहीं तो उसका एचसीएफ कितना होता है? एक होता है। जब कोई संख्या, जब दिया गया संख्या किसी से नहीं कटे उसका एचसीएफ हमेशा कितना होगा? एक होगा। चलिए देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका तीन संख्या तीन अनुपात नौ अनुपात ग्यारह के अनुपात में है, उनका एचसीएफ उनतीस है, वो संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए संख्या यहाँ पे होगा, जो अनुपात दिया होगा, अनुपात इनको एचसीएफ से गुना करेंगे तो हमारा क्या होगा? संख्या बन जाएगा। क्या बन जाएगा? संख्या बन जाएगा। एक और फॉर्मूला आपको एलसीएम बराबर अनुपात का गुणनफल, अनुपात का गुणनफल इंटू एच सी एच होता है। ये दूसरा फॉर्मूला है। एक और है एलसीएम इंटू एचसीएफ, पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, ठीक है। इसको आप संख्याओं का गुणनफल भी बोल सकते हैं, संख्याओं का गुणनफल, इसको संख्याओं का गुणनफल भी बोल सकते हैं आप, ठीक है। ये तीन फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के तौर पे, इसको नोट आउट कर लीजिए आप। पहला लिखा है संख्या बराबर होता है अनुपात को यदि एचसीएफ से गुना कर देंगे तो हमारा संख्या बन जाएगा, और एलसीएम में क्या क्या होता है कि अनुपात का गुणनफल इंटू एचसीएफ हो जाएगा। एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या। ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसके यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया हो, और हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम में जरूर आएगा। तो यहाँ से देखिए तीन संख्या अनुपात कितना दिया, तीन अनुपात नौ अनुपात कितना दिया, ग्यारह दिया है। हमको संख्या चाहिए ना, संख्या के लिए इसको एचसीएफ से गुना कर दिए। एचसीएफ कितना हमको उनतीस है, तो उनतीस है तो इसको गुना कर दीजिए आप। उनतीस तिया कितना हो गया आपको, सतासी हो गया। उनतीस तिया सतासी हो गया, ये नौ हो गया, नौ दो ग्यारह तीन सौ उन्नीस। अब देखिए सतासी तीन सौ उन्नीस कहाँ पे है, यहाँ पे है सतासी, यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बीच में दो सौ इकसठ हो जाएगा। उनतीस से गुना कीजिएगा दो सौ इकसठ हो जाएगा, ठीक है, दो सौ इकसठ, दो सौ इकसठ हो जाएगा, ये दो सौ इकसठ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि छः और उनतीस, छः और उनतीस का एलसीएम कितना है आपको, एक्स है, और छः और उनतीस का एचसीएफ वाई है, तो एक्स प्लस फोर वाई का मान कितना होगा। छः और उनतीस का एलसीएम, एलसीएम ये किसी से कटेगा नहीं तो एलसीएम कितना होगा, नौ छः का चौवन हो गया, छः दूनी बारह पाँच सत्रह, एक सौ चौहत्तर हो गया। और छः और नौ का जो एचसीएफ होगा वो कितना होगा, एक होगा। जब किसी से नहीं कटेगा एचसीएफ कितना होगा, एक हो जाएगा। पूछा कि एक्स प्लस फोर वाई का मान कितना होगा, एक सौ चौहत्तर प्लस चार गुना एक, एक सौ अठहत्तर आपका आंसर हो जाएगा, एक सौ अठहत्तर। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्या दो संख्याओं का गुणनफल तैंतीस सौ पचहत्तर है, उनका एलसीएफ पंद्रह है तो एलसीएम कितना होगा? अभी आपको तुरंत लिखाए थे एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, या संख्याओं का गुणनफल भी आप लिखेंगे, इसको कोई दिक्कत नहीं होगा, संख्याओं का गुणनफल, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए कि एच सी एफ पंद्रह दिया है, एलसीएम पूछा कितना होगा, और ये कितना आपको तैंतीस सौ पचहत्तर है। इसको काटिए, काटिए हमारा एलसीएम आ जाएगा। ये कितना हो गया, पंद्रह दूना तीस हो गया, तीस, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह पचास पचहत्तर, दो सौ पच्चीस। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। दो संख्या गुणनफल एक सौ आठ है, उनका एच सी एफ तीन है, तो दोनों संख्याओं का एलसीएम कितना होगा? तो क्या होगा, एलसीएम इंटू एच सी एफ, पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, है ना, यही लिखा थे। इसमें से आपका एच सी एफ तीन दिया हुआ है, इधरों लिखिए कोई दिक्कत नहीं है। एस एल सी एम कितना तीन दिया हुआ है, गुणनफल एक सौ आठ है, इसको काटिए, ये हो गया तीन तीन नौ, तीन छः अठारह, तो एलसीएम बराबर कितना हो जाएगा हमारा, छत्तीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, तीन हो जाएगा। दो संख्या, फिर वही क्वेश्चन आपका देखिए कितना बार आया है क्वेश्चन। दो संख्या गुणनफल इकतालीस जीरो सात है, यदि इन संख्याओं का एच सी एफ सैंतीस हो तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये कितना हो जाएगा आपको, सैंतीस इंटू एल सी एम बराबर संख्याओं का गुणनफल इकतालीस जीरो सात हो जाएगा। इसको काटेंगे, कितना बार में कटेगा, ये एक बार में ऐसे कटेगा ही, तो जब एक बार में कटेगा तो ऑप्शन कहाँ, तीन नंबर में है ना, एक सौ ग्यारह में, में काट दीजिए, आपका आंसर हो जाएगा एक सौ ग्यारह, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं का गुणनफल सात सौ बीस, उनका एच सी एफ चार है, संख्याओं का एलसीएम कितना होगा? देखिए कई बार पूछा है, एलसीएम कितना हो जाएगा आपको, ये हो गया सात सौ बीस, तो आप भी इसका आंसर उड़ा सकते हो, है ना। चलिए ये हो गया आपको कितना बार में कटेगा, अठारह चौके बहत्तर, एक सौ अस्सी हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा, एक सौ अस्सी हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा, एक सौ अस्सी हो जाएगा। दो संख्याओं का एच सी एफ चौदह है, उनका एलसीएम चार सौ नब्बे है, पहली संख्या सत्तर है, दूसरी संख्या कितना होगा? तो देखिए एलसीएम इंटू एच सी एफ, हमको लगता है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा आपको, पहली संख्या गुना क्या आपको दूसरी संख्या है। यहाँ पे एच सी एफ चौदह है और एलसीएम चार सौ नब्बे है, ये हो गया चार सौ नब्बे, ये हो गया चौदह, एक संख्या सत्तर है तो दूसरी संख्या कितनी होगी, यही पूछा है ना, यही पूछा आपको कितना होगा। अब चलिए देखिए, सात सत्ते उनचास, चौसत्तर कितना हो गया, अट्ठानवे हो गया, अट्ठानवे इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका चार हो जाएगा। दो संख्याओं का एलसीएम 990 है और उनका गुणनफल निन्यानवे सौ है, तो उनका एचसीएफ कितना होगा, है ना। एचसीएफ हो गया गुना 990 एलसीएम हो गया बराबर कितना हो गया आपको, निन्यानवे सौ हो गया। तो निन्यानवे सौ हो गया तो यहाँ से तो ये तीन को तो कट ही जाएगा ना, तो एचसीएफ कितना हो जाएगा आपका, दस हो जाएगा। एचसीएफ दस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि दो संख्या तीन अनुपात चार के अनुपात में है, उनका एच सी एफ पाँच है, तो एलसीएम कितना ज्ञात कीजिए। तो अभी लिखाए थे एलसीएम बराबर अनुपात का गुणनफल, अनुपात का गुणनफल इंटू एच सी एफ। तो देखिए यहाँ से अनुपात दिया हुआ तीन और चार है, तीन गुना चार हो जाएगा, और एच सी एफ कितना दिया हुआ आपका, पाँच दिया हुआ है, कितना होगा, पाँच चौक बीस, पंचे कितना हो गया आपको, और चार तिया बारह, पंचे कितना हो जाएगा आपको, साठ हो जाएगा। आंसर कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दो संख्या ग्यारह अनुपात तीन के अनुपात में यदि उनका एच सी एफ सात है तो संख्या ज्ञात कीजिए। संख्या के क्या चाहिए, ग्यारह अनुपात तेरह, इसको यदि हम एच सी एफ से गुना करेंगे हमारा संख्या निकल जाएगा। ग्यारह सौ सतहत्तर हो गया, तेरह सत्तर कितना हो गया आपको, इक्यानवे हो गया। सतहत्तर और इक्यानवे ऑप्शन नंबर दिया हुआ चार में राइट आंसर हो जाएगा आपका। आप देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ कि बारह बाईस ग्यारह चौवालीस का एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात कितना होगा, तो बाईस ग्यारह और चौवालीस का एलसीएम कितना होगा। तो सबसे पहले हम एलसीएम निकालते हैं, इसका कितना होगा, ग्यारह भी कटेगा चूंकि ग्यारह बाईस को कटा, बाईस भी कटेगा चौवालीस को कटा, एलसीएम आ गया चौवालीस आपका, फिर बाईस हो गया, ग्यारह हो गया, चौवालीस हो गया, इसका एचसीएफ कितना होगा। एचसीएफ का मतलब वो बड़ा से बड़ा संख्या जो सभी को काट दे, तो सभी को कौन काटेगा, ग्यारह कटेगा, एचसीएफ कितना हो गया, ग्यारह हो गया, दोनों का अनुपात कितना होगा, चौवालीस अनुपात ग्यारह, ये हो गया चार अनुपात एक हो जाएगा, चार अनुपात एक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपको, चार हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से बताइए, पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं हम अगली वीडियो के साथ। Thanks for watching, जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका एलसीएम एचसीएफ का ये हम सेशन लेकर आए हैं। ssc gd का प्रीवियस एक क्वेश्चन होगा, जो कि आपको 2024 में जो क्वेश्चन पूछा गया था सारे क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। All Shift होगा ssc gd का, ठीक है, जो कि लगभग उनचालीस हज़ार का आसपास वैकेंसी है, वैकेंसी इंक्रीज भी हो सकती है। अब अच्छे से तैयारी करेंगे तो ssc gd का एग्जाम आपका आसानी से निकल सकता है, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं एलसीएम एचसीएफ का। शुरुआत से देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए क्या है पहला क्वेश्चन आपका।
पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि 18, 24 और 36 का लघुत्तम समावर्तक कितना होगा। लघुत्तम समावर्तक मतलब हो गया कि एलसीएम पूछा कितना होगा, ठीक है। तो एलसीएम पूछा है कितना होगा। तो सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल देख लीजिए यहाँ पे एलसीएम का, फिर आपको हम बताते हैं कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। जैसे मानकर यदि पाँच है, दस है, बीस है, तीस है, इसका एलसीएम निकालना होगा, ठीक है। जैसे तीन है, छः है, बारह है, चौबीस है, इसका एलसीएम कितना होगा आपको, ठीक है। बारह है, चौबीस है, ठीक है, बहत्तर है, इसका एलसीएम कैसे निकालेंगे हम। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ से, यदि इसको ध्यान से देखते हैं तो एलसीएम आपका आसान हो जाएगा आपके लिए। देखिए क्या है कि सबसे छोटा यदि संख्या पाँच है, पाँच किसी को विभाजित करे, मतलब किसी भी संख्या को छोटा वाला यदि बड़ा को विभाजित करता है, इस पाँच को हटा दीजिए आप। दस किसी को विभाजित कर रहा, दस बीस को कर रहा, तीस को, तीस को भी कर रहा, तो दस को हटा दीजिए। बीस और तीस, बीस किसी को कर रहा विभाजित नहीं कर रहा है, तो इस दोनों का आप एलसीएम यदि निकालेंगे तो इसका एलसीएम आएगा आपको कितना आएगा, सिक्सटी आएगा। कितना आएगा आपको, साठ आएगा। इसका एलसीएम कितना आ जाएगा हमारा, साठ आ जाएगा, ठीक है। अब निकाल कर देख सकते हैं यहाँ से, जो अब जो बच जाएगा उसका हम एलसीएम निकाल लेंगे। जैसे बीस और तीस का बचा कितना से देंगे, दो से देंगे, ये हो गया दस, ये हो गया पंद्रह आपको, ठीक है। अब पाँच से देख सकते हैं यहाँ पे, पाँच दूनी दस, पाँच दिया पंद्रह, कितना हो गया, पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस दिया कितना हो गया आपको, साठ हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। तो आप क्या करिए, जितना डाटा कटेगा उसको काट लेना है, जो बचेगा उसको क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। अब देखिए तीन इसको विभाजित कर रहा हटा दीजिए, इसको छः बारह को कर रहा हटा दीजिए, बारह चौबीस को कर रहा हटा दीजिए, बचा कितना आपका एल चौबीस बचा, ये हमारा क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा, चौबीस हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। आप देखिए बारह किसको कर रहा है, चौबीस को विभाजित कर रहा है, चौबीस बहत्तर को विभाजित कर रहा है, बचा कितना बहत्तर, हमारा एलसीएम कितना हो जाएगा, ये बहत्तर हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा, बहत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन क्या है, आपको अट्ठारह है, फिर चौबीस है, फिर क्या आपको छत्तीस है, तो इसका एलसीएम पूछा आपको कितना होगा। तो चलिए इसका एलसीएम देखिए कैसे निकालेंगे। अट्ठारह छत्तीस को विभाजित कर रहा है, छोटा संख्या को हमेशा हटा देंगे, बचा कितना आपको चौबीस और छत्तीस बचा, चौबीस और छत्तीस बचा, तो इसका एलसीएम निकाल लीजिए आप, कितना हो जाएगा आपको, दो से भागा दीजिए बारह हो जाएगा, ये अट्ठारह हो जाएगा, फिर दो से दीजिए कितना होगा, ये दो छः हो जाएगा, ये दोनों अट्ठारह हो जाएगा, फिर तीन से दीजिए कितना हो गया, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ हो गया, कितना हो गया, दो दूनी चार तिया बारह, दूनी चौबीस तिया कितना हो गया बहत्तर, इसका आंसर हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा आपको बहत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपको तीन हो जाएगा। एक और तरीका देख लीजिए, <clears throat> अठारह तो कट ही जाएगा, अठारह तो कट ही जाएगा, बचेगा चौबीस और छत्तीस, इसमें से बड़ा संख्या कौन है, छत्तीस है। छत्तीस का पहाड़ा पढ़िए आप, छत्तीस का पहला बाल पढ़ेंगे तो चौबीस और छत्तीस से कटेगा, चौबीस से नहीं कटेगा, छत्तीस से कट जाएगा। और छत्तीस को दो बार पढ़िए, छत्तीस दूनी बहत्तर, क्या चौबीस से बहत्तर को काट रहा है, काट रहा, तो वही आपका एलसीएम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, तीन हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो पाँच आठ पंद्रह को का गुणज हो? तो पंद्रह इसका जो गुणज पूछ रहा है, इसका जो गुणज पूछ रहा है, ये जो गुणज है ना, तो ये गुणज ही आपका क्या होगा, इसका एलसीएम होगा। गुणज निकालने के लिए आपको क्या निकालना होगा, एलसीएम होगा। तो एलसीएम का डिफिनेशन क्या होता है कि वह सबसे छोटी संख्या जो दी गई संख्या से पूर्णतः विभाजित हो। इसका मतलब है कि पाँच आठ और पंद्रह से विभाजित होने वाला सबसे छोटा संख्या कौन सा होगा। तो इसका मतलब आपका एलसीएम निकाल लीजिए, जैसे पाँच है, आठ है, पंद्रह है, इसका एलसीएम निकालेंगे तो पाँच से किसको काट देगा, पंद्रह को काट देगा, तो बचा आपका आठ और पंद्रह। आठ और पंद्रह का एलसीएम निकालेंगे, आठ और पंद्रह किसी से कटेगा नहीं कटेगा, दोनों को गुना कर दीजिए आप, आठ गुना पंद्रह करेंगे कितना हो जाएगा आपको, एक सौ बीस हो जाएगा। एक सौ बीस हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, तीन नंबर हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो तेरह पंद्रह चार इक्कीस और दो का गुणज हो। तो आप देखिए यहाँ से क्या होगा, दो कट जाएगा आपका, दो चार को काट देगा, बचेगा आपके पास कितना आपको, तेरह पंद्रह चार और इक्कीस, ठीक है। अब इसका एलसीएम निकाल लीजिए, तीन से करेंगे, ये हो गया तेरह हो गया, तीन पचे पंद्रह हो गया, ये हो गया चार, तीन सत्तर इक्कीस हो गया। अब किसी से तो कटेगा नहीं, तो इसका एलसीएम निकालिए। तो जब एलसीएम निकालते हैं, जब गुना करना हो तो ध्यान देखिएगा पहले किसको टारगेट करेंगे, गुना कर लिए, गुना आपको आसान हो जाएगा। सबसे पहले आपको टारगेट करना है पाँच का फैमिली, चार का फैमिली को। तो आप यहाँ देखिए पाँच और चार, पाँचों का बीस, बीस या साठ, आज सौ सत्तर बयालीस हो गया, चार सौ बीस इधर हो गया, गुना तेरह कर दीजिए, कितना हो जाएगा आपको, ये तेरह जीरो हो गया, तेरह दूनी छब्बीस हो गया, यहाँ से हो गया दो, तेरह चौका बावन दो कितना हो गया, बावन दो चौवन, चौवन सौ साठ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कहता है 120, 240 और 480 का एलसीएम कितना होगा। 120, 240 को काट देगा, तो छोटा वाला यदि बड़ा को काटा, छोटा वालों को हटा दीजिए आप। 120, 240 को काट दिया, 240 480 को काट देगा, ये भी कट जाएगा, बचेगा कितना आपको, 480 बचेगा। यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि 125, 75, 150 तथा 70 पूरी तरह से विभाज्य हो। क्या बोला हुआ, न्यूनतम संख्या कौन सी है जो 125, 75, 150 तथा 70 से विभाज्य हो। तो वह सबसे छोटी संख्या पूछ रहा, जो दिया गया संख्या से विभाजित होगा उसका एलसीएम निकालना है। तो यहाँ से देखिए आपको 75 हट जाएगा, चूंकि 75 डेढ़ सौ काटा हट जाएगा, बचेगा आपके पास क्या, 125 बचेगा, फिर कितना बचेगा, 150 बचेगा, फिर कितना बचेगा आपको, 70 बचेगा। अब इसको पाँच से काट सकते हैं, पच्चीस पंचे सवा सौ हो गया, ठीक है।
तीस पंचे डेढ़ सौ हो गया, चौदह पंचे सत्तर हो गया, ठीक है। ये पाँच से काटेंगे, पच्चो पच्चीस हो गया, पाँच छः तीस हो गया, या फिर चौदह हो गया, ठीक है। अब दो से काट लीजिए, पाँच हो गया, दो तीन छः हो गया, दो सौ चौदह हो गया। तो सबसे पहले पाँच और दो का फैमिली को गुना कीजिए, टारगेट कीजिए, ताकि आपको गुना में आसानी हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये हो गया पच्चो पच्चीस दूनी पचास, पचास तिया डेढ़ सौ, डेढ़ सौ पचास, सात सौ पचास हो गया यहाँ पे। अब गुना सात कर दीजिए, कितना हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, सात पचास पैंतीस हो जाएगा, हासिल तीन हो गया, सात सत्तर उनचास, तीन कितना हो गया, बावन हो गया, बावन सौ पचास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा, एक नंबर हमारा ऑप्शन हो जाएगा आपका। अब देखिए सारा जो भी हम करा करवा रहे हैं ये टॉपिक वाइज है, जिस जिस टॉपिक से पढ़ा दिया पूछा गया एग्जाम में सारे टॉपिक वाइज है, ठीक है। SSC gd एग्जाम इसी बार जो एग्जाम हुआ था उसी का सारा क्वेश्चन आपका है। इसका पीडीएफ इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा देंगे, कल इवनिंग तक आपका अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से पीडीएफ इसका डाउनलोड कर लीजिएगा। इसी का जो हम सोल्यूशन कर रहे हैं इसी का पीपीटी, इसी का पीडीएफ मिल जाएगा आपको, है ना। अब देखिए क्या है कि निम्न में से वह न्यूनतम संख्या कौन सी है जो सत्ताईस, छत्तीस, छप्पन, बारह और दस से पूरी तरह विभाजित होगा, ठीक है। चलिए देखिए ये बारह तो हट जाएगा, चूंकि बारह छत्तीस को काटा, बारह को हटा दीजिए, बच्चा आपके पास क्या आपको सत्ताईस, छत्तीस, छप्पन और दस बचा, ठीक है। चलिए दो से काटिए, ये हो गया आपको सत्ताईस हो गया, ये अट्ठारह हो जाएगा, ये आपको अट्ठाईस दूनी छप्पन हो जाएगा, ये हो गया पाँच हो जाएगा। फिर दो से कीजिए इसको, ये हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ये चौदह हो जाएगा, ये आपका पाँच हो जाएगा, ठीक है। फिर तीन से कर सकते हैं इसको, तीन नौ सत्ताईस हो गया, तीन तीन नौ हो गया, ये चौदह हो गया, ये आपका पाँच हो गया। फिर तीन से लगेगा एक बार, तीन तीन नौ, एक बार में चौदह, ये आप कितना हो गया आपको पाँच हो गया, ठीक है। अब यहाँ से गुना करेंगे, पहले पाँच को ले लीजिए, पाँच दूनी दस दूनी बीस तिया साठ तिया एक सौ अस्सी तिया पाँच सौ चालीस, ठीक है। एलसीएम कितना हो गया पाँच सौ चालीस और गुना चौदह, ठीक है। अब यहाँ से गुना कीजिए, क्योंकि पाँच और चार का यदि गुना करते हैं तो ये शून्य आने से क्या होता है, कैलकुलेशन थोड़ा सा हल्का हो जाता है। ये जीरो होगा ही, चौदह को चौके छप्पन हो गया, हासिल हो गया पाँच, चौदह पंचे सत्तर, पाँच कितना हो गया पचहत्तर, साठ आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वह न्यूनतम संख्या कौन सी है जिसे पंद्रह, अठारह, बीस, पचहत्तर से भाग लेने पर प्रत्येक दशा में कितना बचता है, शेष बचता है। यदि प्रत्येक दशा में शेष बचेगा, जो हमारा संख्या आएगा, तो संख्या देखिए क्या आएगा आप, तो दी गई संख्या का एलसीएम निकाल लीजिए आप, दी गई संख्या का एलसीएम अब प्लस समान शेष, इसको क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है, प्लस समान शेष हो गया। अब देखिए क्या होता है, जब 80 20 75 का हम एल पंद्रह का एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम निकालेंगे तो इससे कट जाएगा, तो कट जाएगा, लेकिन सवाल लास्ट में पूछा कितना बचना चाहिए, शेष चौदह बचना चाहिए, इस चौदह को जोड़ दीजिएगा तो हर बार आपका शेष कितना बचेगा, चौदह ही बचेगा। तो यहाँ से देखिए आपके क्या होगा, पंद्रह भी कट जाएगा, पंद्रह चूंकि पचहत्तर को काट रहा है, बीस अस्सी को काट रहा है, तो बचा आपके पास अस्सी और पचहत्तर बचा, अस्सी और क्या बचा आपको पचहत्तर बचा। आप इसका एलसीएम निकाल लीजिए, ठीक है, पाँच से काटेंगे, सोलह पंचे अस्सी हो गया, पंद्रह पचे पचहत्तर हो गया, ठीक है, अब तो नहीं कटेगा किसी से, सोलह पंचे अस्सी हो गया गुना पंद्रह हो गया, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, बारह सौ यहाँ से एलसीएम निकाला तो एलसीएम यदि बारह सौ आ रहा तो इसका मतलब सबसे कट जाएगा। तो हमारा संख्या पूछा है तो प्रत्येक दशा में कितना बचना चाहिए, शेष चौदह बचना चाहिए, तो बारह सौ में क्या करेंगे, चौदह जोड़ देंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा आपको बारह सौ चौदह हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, एक नंबर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, क्या है, नौ बट्टे चार है, फिर इक्कीस बट्टे कितना आपको दस है, फिर तिरसठ बट्टे कितना है बीस है, इसका एलसीएम पूछा है, है ना। तो भिन्न वाले संख्या का एलसीएम निकालने के लिए क्या करना होगा, भिन्न वाले संख्या का एलसीएम क्या करना है आपको, अंश का एलसीएम बट्टे हर का एचसीएफ, ठीक है। और यदि आपका भिन्न वाले संख्या का एचसीएफ निकालना हो तो क्या करना होगा, अंश का एचसीएफ और हर का एलसीएम, हर का क्या निकाल लेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। अब चलिए यहाँ से देखिए दोनों आपका फॉर्मूला यहाँ पे हो गया, जो निकालना होगा अंश का वही निकाल लेंगे, बाकी बात नीचे उसका उल्टा कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से देखिए नौ इक्कीस तिरसठ का हमको एलसीएम निकालना है, ठीक है। तो एलसीएम निकालने के लिए नौ देखिए तिरसठ को कर रहा, इक्कीस भी तिरसठ को कर रहा है, तो तिरसठ हो गया आपका। एलसीएम कितना हो गया आपको, तिरसठ हो गया। चार दस बीस, तो एचसीएफ का मतलब होता है कि वह बड़ा सा बड़ा संख्या संख्या ढूंढिए जो दी गई संख्या को एक साथ काट दे, ठीक है, वह बड़ा संख्या होना चाहिए। तो चार दस बीस को काटने वाला सबसे बड़ा संख्या कौन होगा, दो होगा। तो चार दस बीस का एचसीएफ कितना आएगा, दो आएगा। तिरसठ बट्टे दो हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। देखिए यहाँ से, अब यहाँ से देखिए क्या है, ये आपका एक संख्या ये हो गया, एक संख्या ये हो गया और एक संख्या ये हो गया, इसका एलसीएम पूछा क्या होगा। तो सबसे पहले क्या है, देखिए यहाँ से दो पर पावर कितना आपको चार हो गया, तीन पे पावर कितना हो गया, तीन हो गया, फिर दो पे पावर कितना हो गया, पाँच हो गया, फिर बत्तीस को लिख सकते हैं दो पे पावर, दो पे पावर पाँच लिख लीजिए आप, बत्तीस हो जाएगा, और दो पे पावर पाँच इंटू दो पे पावर तीन पे पावर कितना हो गया आपको, छः हो गया। तो सबसे पहले क्या करेंगे, बेस कॉमन लेंगे। तो बेस देखिए यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है और यहाँ भी दो है, तीन संख्या है। एक संख्या आपका ये है, एक संख्या आपका ये है और एक संख्या आपका ये है। यहाँ भी बेस दो है, यहाँ भी बेस दो, यहाँ भी दो है, सभी जगह बेस कितना आपको दो दो कॉमन ले लीजिए। और इस पर क्या करना है कि हाईएस्ट पावर रखना है, मैक्सिमम पावर रखना है। तो मैक्सिमम पावर दो पर कितना, पाँच है, पाँच लिख लीजिए आपको, गुना तीन यहाँ भी है, तीन यहाँ है, मिनिमम दो जगह आपको कॉमन होना चाहिए, ठीक है। तीन हो गया तो मैक्सिमम पावर कितना आपको छः हो गया, यही इसका एलसीएम हो गया। इसके अलावा यदि यदि कोई कॉमन नहीं आता है, इसके अलावा और भी कोई ऐसा सवाल हो जिसमें कॉमन नहीं आएगा, उसको इसमें क्या करेंगे, गुना कर देंगे, वही हमारा एलसीएम हो जाएगा। दो पे पावर पाँच, तीन पे पावर छः, ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> अब दशमलव वाले संख्या का एलसीएम देखिए कैसे निकालेंगे। जैसे 1.2 हो गया, 18 हो गया, दो हो गया और 2.5 हो गया, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो दशमलव के बाद मैक्सिमम डिजिट कितना है, एक है, यहाँ भी कितना एक है, यहाँ है दशमलव के बाद कोई भी, तो क्या करेंगे, सभी संख्या में दशमलव के बाद जितना हाईएस्ट डिजिट होगा उतना क्या करेंगे, पूरा करेंगे, जीरो बैठा के वन पॉइंट टू हो जाएगा। ये ये कितना होगा, अठारह पॉइंट जीरो हो जाएगा, ये टू पॉइंट जीरो हो जाएगा और ये कितना होगा, टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। चलिए दशमलव हटा दीजिए, हो जाएगा बारह, ये हो जाएगा एक सौ अस्सी, ये हो जाएगा बीस और ये हो जाएगा आपको पच्चीस, ठीक है। अब इसका एलसीएम पहले निकाल लीजिए आप, बीस तो कट जाएगा, इसको काट देगा, बारह भी काट देगा, बचेगा एक सौ अस्सी और पच्चीस का एलसीएम कितना होगा। तो एक सौ अस्सी और पच्चीस का एलसीएम निकालेंगे, पाँच से करते हैं इसको, ठीक है। ये हो गया आपको पाँच तिया पंद्रह, अब पाँचों के बीस, पचों पच्चीस हो गया, ठीक है। तो अब ये कितना हो जाएगा आपका एलसीएम, यहाँ से यहाँ से जो एलसीएम आएगा वो कितना हो जाएगा आपको, ये हो जाएगा आपको पाँचों को बीस हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, दो सत्रह। अब देखिए यहाँ से मेरा एलसीएम अब निकाल लेते हैं कितना, 180 और 25 का एलसीएम निकालेंगे तो कितना हो जाएगा आपको, पाँच से यदि देते हैं ये हो गया पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक तीस, पचो पच्चीस। अब तो किसी से कटेगा नहीं तो एलसीएम कितना हो जाएगा आपको, छः पंचे तीस हो गया, अब पाँच तिया पंद्रह तीन अठारह गुना पाँच, अठारह पंचे नब्बे, कितना हो गया एलसीएम, कितना आ गया नौ सौ आ गया। तो जब एलसीएम नौ सौ आ गया तो कितना अंक के बाद दशमलव है, देखिएगा कितना अंक के बाद है, एक अंक के बाद दशमलव है, एक अंक के बाद बैठा दीजिए नब्बे, इसका क्या हो जाएगा नब्बे हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा चार हो जाएगा।
अब यहाँ से देखिए क्या है सवाल कि वह सबसे छोटा पूर्ण वर्ग संख्या कौन से जो और चार और तीन से दोनों से विभाज्य। पूर्ण वर्ग संख्या मतलब हो गया कि जो जिसका वर्गमूल पूरा पूरा निकले, तो उनचास का भी वर्गमूल निकलेगा, पच्चीस का भी, छत्तीस का भी, सोलह का भी, लेकिन चार और तीन से कटना चाहिए। चार और तीन से कटना चाहिए तो कौन संख्या होगा, चार तीन से कटने वाला छत्तीस है। ये तो ऑप्शन हो गया, लेकिन बनाएंगे कैसे वो देखिए आपको। चार और तीन हो गया, इसका एलसीएम कितना होगा, एलसीएम कितना हो जाएगा, चार गुना कितना हो गया आपको, तीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा आपको, चार और तीन हो जाएगा, ठीक है, दोनों से विभाज्य होगा, चार और तीन हो गया। अब ध्यान दीजिएगा, चार और तीन हो गया तो चार तिया बारह हो गया, तो ये बारह है आपका पूर्ण वर्ग संख्या, पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, तो नहीं है तो इसका गुणनखंड करेंगे तो ये हो गया कितना, दो गुना दो गुना तीन हो गया। अब यहाँ से देखिए किसका पेयर नहीं है, जिसका देखिए चार का तो गुणनखंड किए थे आपका, यह अभाज्य संख्या के तौर अभाज्य संख्या के रूप में गुणनखंड करेंगे हम, अभाज्य संख्या के रूप में करेंगे तो ये हो गया दो गुना दो, तो तीन का पेयर नहीं तो जबरदस्ती तीन का तीन लगा दीजिए, तो यही हमारा क्या हो गया, पूर्ण पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगा, जिसका ठीक है पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगा। जिसका पेयर नहीं लगेगा उसका पेयर हम क्या करेंगे, जबरदस्ती लगा के गुना कर देंगे। ये हो गया दो दूनी चार तिया बारह तिया कितना हो गया आपको, छत्तीस हो गया। और भी ऐसा सवाल हो, एलसीएम निकाल लेना है, निकालने के बाद क्या करेंगे, उसको गुणनखंड के रूप में लिख देंगे। जिसका पेयर लगा होगा उसका छोड़ देंगे, जिसका पेयर नहीं लगा होगा उसका पेयर लगा के आपस में गुना करेंगे, हमारा परफेक्ट स्क्वायर जो संख्या होगा वो आपको निकल कर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि चार अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिसे पंद्रह, बीस, पच्चीस और तीस से पूर्णतः विभाजित हो, ठीक है, पंद्रह से बीस से पच्चीस से और तीस से पूर्णतः विभाजित हो, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ये है, और किससे कटना चाहिए आपको, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस से। तो अलग अलग करके भागा दीजिएगा तो दिक्कत होगा। आप इसका एलसीएम निकाल लीजिए, पंद्रह, बीस, पच्चीस और तीस का एलसीएम निकाल लीजिए, ठीक है, एलसीएम निकाल लेते हैं इसका। पाँच से काटेंगे कितना हो गया, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पचो पच्चीस, पाँच छः तीस हो गया। फिर तीन से कर लेते हैं, तीन का तीन, चार, पाँच, तीन दूनी छः हो गया। फिर दो से कर लीजिए, दो दूनी चार, पाँच, एक बार में हो गया। एलसीएम कितना हो गया, पाँच तिया पंद्रह दोनों तीस, तीस दूनी साठ, पंचे कितना हो गया, तीन सौ। कितना हो गया आपको, तीन सौ हो गया। तीन सौ से भागा दे देते हैं अब इसमें। अब तीन सौ भगा देंगे, देखते हैं कटता कि नहीं कटता है। तीन तिया कितना हो गया, नौ सौ हो गया। यहाँ से कितना बचा, नाइन नाइन। फिर कितना तीन से भागा देंगे, तीन तिया कितना हो गया आपको, नौ सौ हो गया, ये नाइन नाइन हो गया। अब देखिए शेष कितना बच रहा है, नाइन्टी नाइन बच रहा है। तो तीन सौ जब भगा दे रहे हैं तो कितना बच रहा है, नाइन्टी नाइन बच रहा है। इसको यदि हम हटा देंगे तो कोई भी शेष हमारा नहीं बचेगा। तो आपका जो संख्या बनेगा कितना बनेगा, वो चार अंकों की बड़ी संख्या में निन्यानवे को यदि हम घटा देते हैं, निन्यानवे सौ ऐसी संख्या है, निन्यानवे सौ ऐसी चार अंकों की संख्या है जो किससे कटेगा, पंद्रह, बीस, पच्चीस और तीस से पूरा पूरा कट जाएगा। कौन कटने नहीं दे रहा था, निन्यानवे, निन्यानवे को घटा दीजिए हमारा, वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि दो अभाज्य संख्या x और y, x less than का एलसीएम 145 है तो टेन एक्स माइनस वाई का मान कितना होगा। दो यदि दो अभाज्य संख्या होगा उसका जो एलसीएम होगा, ठीक है, हमेशा गुना होगा, ठीक है। मान के चलिए दो अभाज्य संख्या m और n है, इसका जब एलसीएम निकालेंगे तो क्या होगा, एलसीएम m इंटू एन होगा। ये m और n यदि आपका अभाज्य संख्या हो, ये यदि आपका अभाज्य संख्या हो, यदि ये दोनों अभाज्य संख्या हो, दोनों का गुणनफल हमारा क्या होगा, एलसीएम एचसीएफ होगा। चूंकि दो जब अभाज्य संख्या वो किसी से कटेगा ही नहीं, जब किसी से कटेगा नहीं तो उसका एलसीएम क्या होगा, दोनों का गुना हो जाएगा आपका। अब वहीं पे देखिए 145 गुणनखंड कर लीजिए आप, पाँच से कटेगा, पाँच से कटेगा, पाँच चौक बीस, पाँच पाँच चौक बीस हो गया, सॉरी, अब 145 का गुणन, यहाँ से 145 का गुणनखंड कीजिए, 145 का गुणनखंड करेंगे कितना हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच दूनी दस, पाँच नवा पैंतालीस, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच नवा पैंतालीस हो गया। अब देखिए ये भी अभाज्य संख्या है, ये भी प्राइम नंबर है, आपको प्राइम नंबर हमने क्लास करवा दिया है, ये भी आपको क्या है, अभाज्य संख्या है, दोनों को गुना करने पर 145 आ रहा है। तो यहाँ से क्या बोला कि x less than y है, x then y y है, इसका मतलब x का मान पाँच होगा, y का मान कितना होगा, उनतीस होगा। तो किसका पूछा, टेन एक्स माइनस वाई पूछा है, तो कितना हो गया, दस पचे पचास माइनस उनतीस, इक्कीस हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा, इक्कीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता दो अभाज्य संख्याओं x और y का लघुत्तम समावर्तक 141 है तो y माइनस फाइव एक्स का मान कितना होगा। इसका गुणनखंड करना होगा 141 का, तीन से करेंगे ये कितना हो गया आपको, तीन चौको बारह, तीन सत्ता इक्कीस। तो अब देखिए तीन भी अभाज्य संख्या है, सैंतालीस भी अभाज्य संख्या है, ठीक है, तो दोनों को गुना करने पे एक सौ इकतालीस आ रहा, तो यहाँ से बोला है कि x less than y होगा, ठीक है, तो x का मान तीन होगा, y का मान कितना होगा आपको सैंतालीस होगा। तो यहाँ क्या पूछा, y माइनस फाइव एक्स पूछा है, y का मान सैंतालीस हो गया और यहाँ से पाँच दिया कितना हो गया, पंद्रह हो गया, आपका कितना हो गया, बत्तीस हो जाएगा इसका आंसर, बत्तीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, इसका आंसर कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। अब आइए एच सी एफ पे है ना, क्या बोला, महत्तम समावर्तक, क्या निकालना आपको, एच सी एफ निकालना। कितना आपको दो सौ अट्ठावन है, तीन सौ एक है और तीन सौ सतासी है, इसका एच सी एफ कितना होगा। तो निकालने का जरूरत नहीं है, जो दो नज़दीक का संख्या है उसका अंतर ले लीजिए आप। अब ये दोनों का अंतर ले लीजिए, तो 301 और दो सौ अट्ठावन का अंतर ले लीजिए आप। जैसे ही अंतर लेंगे कितना हो गया आपको, ये हो गया तीन हो गया, यहाँ बचा आपका नौ में से पाँच गया कितना हो गया, चार, तैंतालीस हो गया। तैंतालीस यदि आ गया तो ऑप्शन में तैंतालीस दिया हुआ है, मार दीजिए आंसर, यही आपका आंसर हो जाएगा। यदि तैंतालीस के बाद कोई और होता, मान के तैंतालीस के अलावा कुछ और होता, नहीं होता, अब तैंतालीस का गुणनखंड करते, तैंतालीस खुद अभाज्य संख्या, अब किसी से कटेगा नहीं, इसीलिए इसका एचसीएफ कितना होगा आपको तैंतालीस हो जाएगा। इसको भी तैंतालीस से काटिए, इसको भी तैंतालीस से काटिए, इसको भी तैंतालीस से काटिए, हंड्रेड परसेंट कटेगा आपका। इसका आंसर कितना हो जाएगा हमारा, एक नंबर हो जाएगा। खाता कि अट्ठा बारह आठ चौबीस का एचसीएफ कितना होगा, क्या आपको बारह है, आठ है, चौबीस का एचसीएफ क्या होगा। आप यहाँ से ध्यान दीजिएगा, ऐसा संख्या ढूंढिए कि तीनों को एक साथ काट दे। ये हो गया चार तिया बारह, चार दूनी आठ, छः चौक चौबीस। अब किसी से कटेगा नहीं कटेगा, ये वाला पार्ट हमारा क्या होगा, एचसीएफ हो जाएगा। एचसीएफ कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, एक हो जाएगा। अब देखिए क्या है कि चार बट्टे ग्यारह, सोलह बट्टे तैंतीस, इसका एचसीएफ निकालना है, ठीक है। एचसीएफ देखिए कितना होगा। अब देखिए ग्यारह और तैंतीस, तो इसका एलसीएम और इसका क्या है एचसीएफ। ऊपर वाले का एचसीएफ, नीचे वाले का क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। तो ऊपर वाले का एचसीएफ निकालेंगे तो चार से दोनों कट जाएगा, सबसे बड़ा संख्या से चार से चार और सोलह दोनों कटेगा, तो एचसीएफ कितना होगा, ऊपर वाले का चार हो जाएगा। नीचे का एलसीएम निकालना तो ग्यारह से कट जाएगा तैंतीस, तैंतीस नीचे हो जाएगा, तो चार बटे तैंतीस हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पे क्या है, दो पे पावर तीन, तीन पे पावर पाँच, दो पे पावर चार, तीन पे पावर छः, इसका एचसीएफ निकालना है। एचसीएफ में क्या करेंगे, बेस कॉमन लेंगे। एचसीएफ में क्या होगा, बेस कॉमन होगा और मिनिमम पावर रखेंगे, जो कॉमन आएगा सिर्फ वही होगा, यदि कॉमन नहीं आता है तो छोड़ देंगे, ठीक है। तो यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, मिनिमम पावर कितना, तीन है, यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है, मिनिमम पावर कितना, पाँच है। यही हमारा क्या हो जाएगा, एचसीएफ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कहाँ दिया हुआ, दो तीन पाँच, ये ऑप्शन नंबर आपका तीन नंबर में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि वह सबसे वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे अड़सठ, एक सौ दो और एक सौ छत्तीस का भाग देने पर प्रत्येक स्थिति में समान शेष बचता हो और शेष नहीं दिया हो। यदि प्रत्येक स्थिति में समान शेष बचे और शेषफल नहीं दिया हो तो यहाँ से क्या किया जाएगा, आपको ध्यान दीजिएगा, क्या आपको अड़सठ है, एक सौ दो है और एक सौ छत्तीस है। आप क्या करेंगे, लगातार दो संख्या के अंतर लेने के बाद एचसीएफ निकाल लेंगे उसका। तो यहाँ देखिए ये दोनों का पहले अंतर ले लीजिए, एक सौ दो और अड़सठ, इसका अंतर ले लीजिए, फिर ये दोनों का अंतर ले लीजिए एक सौ छत्तीस और एक सौ दो, फिर यहाँ से अंतर ले लेंगे एक सौ छत्तीस और अड़सठ। अब चलिए यहाँ से अंतर ले लीजिए, ये कितना होगा, चार हो जाएगा, यहाँ पे चौंतीस हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, यहाँ पे चौंतीस हो जाएगा। अब यहाँ पे कितना होगा आपको, आठ सिक्स अड़सठ हो जाएगा। तो क्या हुआ, यहाँ पे चौंतीस आया, यहाँ भी चौंतीस आया, यहाँ पे कितना आया आपको, अड़सठ आया। तो एच सी एफ निकालना है, जो अंतर आएगा उसका करें क्या करेंगे, एच सी एफ निकाल लेंगे। ये दोनों का अंतर, ये दोनों का अंतर, फिर ये दोनों का अंतर आने के बाद उसका हम एच सी एफ निकालेंगे, वही हमारा आंसर होगा। चौंतीस से दोनों कट रहा है, ये ये और ये भी कट रहा है, तो अब किस इस कटेगा, नहीं कटेगा, हमारा ये वाला क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा। एच सी एफ कितना हो जाएगा हमारा, चौंतीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि चौवालीस आम एक सौ इक्कीस केले और ग्यारह सेब है, उन्हें कई पंक्तियों में इस प्रकार व्यवस्थित करना है कि प्रत्येक व्यक्ति में प्रत्येक संख्या फल हो और प्रत्येक पंक्ति में एक प्रकार का फल हो। पंक्तियों की न्यूनतम संख्या निकालना हो। यदि न्यूनतम संख्या निकालना हो, ठीक है, न्यूनतम संख्या ध्यान रखिएगा, न्यूनतम संख्या निकालना हो, इसको याद रखना आपको, न्यूनतम संख्या निकालना हो क्या करेंगे, एच सी एफ निकाल कर, एच सी एफ निकाल कर टोटल में भाग देंगे, टोटल में भाग देंगे। एक एग्जाम्पल में समझेंगे इसको, क्या करेंगे, याद कर लेंगे, मतलब नोट आउट कर लीजिए इसको। न्यूनतम संख्या निकालना हो तो एच सी एफ निकाल कर टोटल में भाग देंगे। एक एग्जाम्पल तौर में समझते हैं कि आपके पास तीन बर्तन है, एक में बीस लीटर दूध है, एक में तीस लीटर दूध है, एक में चालीस लीटर दूध है। वो न्यूनतम बर्तन की संख्या ज्ञात कीजिए जो तीनों बर्तनों से दूध पूरा पूरा नापा जा सके, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसको नापने के लिए एक बर्तन चाहिए जो कि पूरा पूरा नाप सके, तो उसके लिए क्या करेंगे, बीस तीस चालीस का एच सी एफ निकालेंगे। एच सी एफ हमारा कितना हो जाएगा आपको, एच सी एफ हो जाएगा दस। अब दस लीटर वाला बर्तन है, इससे भी दूध निकालेंगे, इससे भी, इससे भी, तो दस लीटर दूध निकाले, इसमें कितना बर्तन चाहिए, अब बीस में से दस से भागा देंगे, दो गो बर्तन चाहिए। इसमें दस से भागा देंगे, तीन गो बर्तन चाहिए। इसमें दस से भागा देंगे, चार गो बर्तन चाहिए। टोटल क्या गो बर्तन हो गया, चार तीन सात दो नौ गो बर्तन हो गया। तो आपको क्या कीजिए, चालीस तीस सत्तर, सत्तर बीस नब्बे में दस से भगा देंगे, नौ गो बर्तन आ जाएगा। फिर भी सेम क्वेश्चन यहाँ पे आपका क्या दिया हुआ है, चौवालीस हो गया, एक सौ इक्कीस हो गया और ग्यारह हो गया। सबसे पहले इसका एच सी एफ निकालेंगे, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह ग्यारह इक्कीस, एक बार में एच सी एफ मेरा कितना हो गया, ग्यारह हो गया। एच सी एफ कितना हो गया हमारा, ग्यारह हो गया। अब यहाँ से देखिए, यदि आपका एच सी एफ ग्यारह हो गया, अब यहाँ से हमको क्या निकालना है, संख्या निकालना है। तो संख्या निकालने के लिए तो देखिए क्या है आपको, चौवालीस है, एक सौ इक्कीस है और ग्यारह है, बट्टा कितना हो गया आपको, ग्यारह हो गया। इसमें भागा देंगे चार बार में, ये ग्यारह बार में, ये कितना एक बार में हो गया। टोटल कितना हो गया, ग्यारह चार पंद्रह, कितना हो गया आपको, सोलह हो गया। सोलह को हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, तीन हो जाएगा। एक साथ जोड़ के भी भगा दीजिए वही आ जाएगा, अलग अलग करके भगा दीजिएगा तभी वही आएगा आपका।
अगला क्वेश्चन देखिए, विद्यार्थियों की वह अधिकतम संख्या ज्ञात कीजिए जिनके एक सौ एक हज़ार तीन और दो सत्ताईस सौ तीन कैंडी इस प्रकार बांटी जा सकती है कि प्रत्येक विद्यार्थी को चॉकलेट की समान संख्या मिले। तो यहाँ से आपको क्या करना है, जब आपको इस टाइप का सवाल हो, जो भी सवाल हो, बराबर हिस्सों में बांटना हो, तो आप उसका सिर्फ एच सी एफ निकाल लीजिए। आप आपका एक हज़ार तीन है और कितना आपको सत्ताईस सौ कितना आपको तीन है, कितना आपको सत्ताईस सौ तीन है। अब इसका एच सी एफ निकाल लीजिए। अब इसका एच सी एफ निकालेंगे, दोनों का अंतर ले लीजिए कितना होता है। ये हो गया सत्ताईस सौ तीन हो गया और एक हज़ार तीन हो गया, ये कितना हो गया, जीरो हो गया, जीरो हो गया, सात हो गया, सत्रह सौ हो गया। अब ये सत्रह सौ हो गया तो सत्रह सौ ऑप्शन में है नहीं है, तो सब सत्रह सौ ऑप्शन में नहीं है तो सत्रह सौ को कौन काट सकता है, जो काटेगा वही एच सी एफ हो जाएगा। कौन काटा, सत्रह काटा, यही आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब इसका एच सी एफ निकालिएगा तो टाइम तो लगेगा ही, दो से तीन मिनट तो लगेगा ही, कुछ करना नहीं है, दोनों का बीच का अंतर ले लीजिए। सत्रह सौ आया, क्या सत्रह सौ ऑप्शन में है, नहीं है, नहीं है तो सत्रह सौ को कौन काट काट सकता है, सत्रह काट सकता है, वही आपका आंसर हो जाएगा। आपका यहाँ पे क्या है, चौरासी है, एक सौ छब्बीस है और एक सौ अड़सठ है, इसका एच सी एफ कितना होगा, ठीक है। अब यहाँ से दो संख्या का गैप ले लीजिए आप, इसका ले लीजिए या तो उसका ले लीजिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ अड़सठ और एक सौ छब्बीस का अंतर लीजिएगा, आठ में से छः गया दो हो गया, हो गया बयालीस। बयालीस ऑप्शन में है तो आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों का अंतर भी लेकर देखते हैं आपको, एक सौ छब्बीस और चौरासी का अंतर, ये हो गया दो हो गया आठ चार, बयालीस तो आ रहा, तो बयालीस आ रहा तो इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपको, चार हो जाएगा। ऐसे इस प्रकार का निकालने का आपको कोई ज़रूरत भी नहीं है आपको। अब देखिए क्या है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे साठ नब्बे को भाग देने पर प्रत्येक दशा में दो और तीन शेष बचता हो। आपको ये सबसे बड़ी संख्या है, जब बड़ी संख्या निकालना हो तो ये आपको एच सी एफ का क्वेश्चन हो गया, जब छोटी संख्या लिखा हो तो वो आपका एलसीएम निकालना हो, ठीक है। तो आप देखिए क्या है, साठ और नब्बे, तो यहाँ पे क्या है, शेष दिया हुआ है आपको। तो इससे पहले एक सवाल तो उसमें शेष दिया हुआ नहीं था, वहाँ पे क्या किए थे, संख्या का अंतर लेने के बाद जो इस जो अंतर आया था उसका हम क्या निकाले थे, एच सी एफ निकाले थे। अब यहाँ पे शेष अलग है तो इसका शेष दो है, इसका शेष तीन है, दोनों का अंतर ले लीजिए, हो जाएगा आपको अट्ठावन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा आपको सतासी हो जाएगा, सतासी हो जाएगा। अट्ठावन और सतासी के एच सी एफ निकालिए, तो काटने का यदि दिक्कत है दोनों का अंतर ले लीजिए, सबसे अच्छा तरीका, ठीक है। ये हो गया नौ आठ सत्रह हो गया, यहाँ पर सात उनतीस हो गया, उनतीस से दोनों कट जाएगा, यही हमारा एच सी एफ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। जब आपको दिक्कत हो रहा है कि हम किसी संख्या से काट नहीं पाएंगे तो वो दोनों संख्या का अंतर ले लीजिए आप, अंतर से कटेगा, अंतर से यदि नहीं करता है उसका गुणनखंड से जरूर कटेगा वो, ठीक है। चलिए।
क्या आपको सत्ताईस बटे कितना हो गया आपको पचास है, नौ बटे बीस है, फिर छः बटे पच्चीस है। इसका आपको एच सी एफ निकालना है। जब इसका एच सी एफ निकालना हो तो इस वाले पार्ट का क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है, और इस वाले पार्ट का ऊपर वाले का क्या निकालना है, एच सी एफ निकालना है। चलिए छः नौ सत्ताईस को कौन सा संख्या तीनों को विभाजित कर देगा, तीन है, तीन से सब कट जाएगा आपका। और एच सी एफ निकाल, एलसीएम निकालने के लिए पच्चीस तो पचास को काट देगा, बचेगा पचास और बीस का एलसीएम निकाल लीजिए आप, ठीक है। तो बीस है, पचास को काटेगा नहीं कटेगा, पचास का दोबारा आप टेबल पढ़िए कितना हो गया, सौ हो गया। सौ से बीस भी कट, सौ को बीस भी काटा, पचास भी काटा, इसलिए नीचे कितना हो जाएगा आपको सौ हो जाएगा, तीन बट्टा एक सौ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए क्या है कि तीन अलग अलग संख्याओं का एलसीएम 120 है, निम्नलिखित में से कौन सा संख्या महत्तम समावर्तक नहीं हो सकता है। ध्यान देखिएगा, जब एलसीएम हो और नीचे एचसीएफ हो, ये 100 परसेंट इसको विभाजित करेगा। 100 परसेंट क्या करेगा, विभाजित करेगा। जब ये विभाजित करेगा तो ध्यान रखिएगा जो विभाजित करेगा वो तो सही संख्या है, जो विभाजित करेगा वो हमारा एचसीएफ नहीं होगा। निम्नलिखित में कौन सा सभा कौन सा संख्या एचसीएफ नहीं हो सकता है। 120 को कौन काटेगा, ये भी काट रहा है, ये भी काट रहा है, ये भी काट रहा है, तो कौन नहीं काटा है, सोलह नहीं काटा, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। यहाँ पे इकतीस और तिहत्तर का एचसीएफ कितना होगा। अब ये बताइए, दोनों आभास संख्या है, दोनों क्या है आपको आभास संख्या है। जब दोनों आभास संख्या हो ये किसी से कटेगा ही नहीं, जब किसी से कटेगा ही नहीं, जब किसी से कटेगा नहीं तो उसका एचसीएफ कितना होता है, एक होता है। जब कोई संख्या, जब दिया गया संख्या किसी से नहीं कटे उसका एचसीएफ हमेशा कितना होगा, एक होगा। अब चलिए देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका तीन संख्या तीन अनुपात नौ अनुपात ग्यारह के अनुपात में है, उनका एचसीएफ उनतीस है, वो संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए संख्या यहाँ पे होगा, जो अनुपात दिया होगा, अनुपात इनको एचसीएफ से गुणा करेंगे तो हमारा क्या होगा, संख्या बन जाएगा। क्या बन जाएगा, संख्या बन जाएगा। एक और फॉर्मूला आपको एलसीएम बराबर अनुपात का गुणनफल, अनुपात का गुणनफल इंटू एच सी एच होता है। ये दूसरा फॉर्मूला है। एक और है LCM into H C F पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, ठीक है। इसको आप संख्याओं का गुणनफल भी बोल सकते हैं, संख्याओं का गुणनफल, इसको संख्याओं का गुणनफल भी बोल सकते हैं आप, ठीक है। ये तीन फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के तौर पे, इसको नोट आउट कर लीजिए आप। पहला लिखा है संख्या बराबर होता है अनुपात को यदि एचसीएफ से गुना कर देंगे तो हमारा संख्या बन जाएगा, और एलसीएम में क्या क्या होता है कि अनुपात का गुणनफल इंटू एचसीएफ हो जाएगा, एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या। ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसके यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया हो, और हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम में जरूर आएगा। तो यहाँ से देखिए तीन संख्या अनुपात कितना दिया, तीन अनुपात नौ अनुपात कितना दिया, ग्यारह दिया है। हमको संख्या चाहिए ना, संख्या के लिए इसको एचसीएफ से गुना कर दिए। एचसीएफ कितना हमको उनतीस है, तो उनतीस है तो इसको गुना कर दीजिए आप। उनतीस तिया कितना हो गया आपको, सतासी हो गया, उनतीस तिया सतासी हो गया, ये नौ हो गया, नौ दो ग्यारह तीन सौ उन्नीस। अब देखिए सतासी तीन सौ उन्नीस कहाँ पे है, यहाँ पे है सतासी, यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बीच में दो सौ इकसठ हो जाएगा, उनतीस से गुना कीजिएगा दो सौ इकसठ हो जाएगा, ठीक है, दो सौ इकसठ, दो सौ इकसठ हो जाएगा, ये दो सौ इकसठ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता कि छः और उनतीस, छः और उनतीस का एलसीएम कितना है आपको, एक्स है, और छः और उनतीस का एचसीएफ वाई है, तो एक्स प्लस फोर वाई का मान कितना होगा। छः और उनतीस का एलसीएम, एलसीएम ये किसी से कटेगा नहीं तो एलसीएम कितना होगा, नौ छः का चौवन हो गया, छः दूनी बारह पाँच सत्रह, एक सौ चौहत्तर हो गया। और छः और नौ का जो एचसीएफ होगा वो कितना होगा, एक होगा, जब किसी से नहीं कटेगा एचसीएफ कितना होगा, एक हो जाएगा। पूछा कि एक्स प्लस फोर वाई का मान कितना होगा, एक सौ चौहत्तर प्लस चार गुना एक, एक सौ अठहत्तर आपका आंसर हो जाएगा, एक सौ अठहत्तर। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्या दो संख्याओं का गुणनफल तैंतीस सौ पचहत्तर है, उनका एलसीएफ पंद्रह है, तो एलसीएम कितना होगा। अभी आपको तुरंत लिखाए थे एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, या संख्याओं का गुणनफल भी आप लिखेंगे, इसको कोई दिक्कत नहीं होगा, संख्याओं का गुणनफल, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए कि एचसीएफ पंद्रह दिया है, एलसीएम पूछा कितना होगा, और ये कितना आपको तैंतीस सौ पचहत्तर है, इसको काटिए, काटिए हमारा एलसीएम आ जाएगा। ये कितना हो गया, पंद्रह दूना तीस हो गया, तीस, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह पचास पचहत्तर, दो सौ पच्चीस। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। दो संख्या गुणनफल एक सौ आठ है, उनका एचसीएफ तीन है, तो दोनों संख्याओं का एलसीएम कितना होगा, तो क्या होगा, एलसीएम इंटू एचसीएफ पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, है ना, यही लिखा थे। इसमें से आपका एच सी एफ तीन दिया हुआ है, किधरों लिखे कोई दिक्कत नहीं है। एस एल सी एम कितना तीन दिया हुआ है, गुणनफल एक सौ आठ है, इसको काटिए, ये हो गया तीन तीन नौ, तीन छः का अठारह, तो एल सी एम बराबर कितना हो जाएगा हमारा छत्तीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा तीन हो जाएगा। दो संख्या, फिर वही क्वेश्चन आपका देखिए कितना बार आया है क्वेश्चन। दो संख्या गुणनफल इकतालीस जीरो सात है, यदि इन संख्याओं का एच सी एफ सैंतीस हो तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये कितना हो जाएगा आपको सैंतीस इंटू एल सी एम बराबर संख्याओं का गुणनफल इकतालीस जीरो सात हो जाएगा। इसको काटेंगे, कितना बार में कटेगा, ये एक बार में ऐसे कटेगा ही, तो जब एक बार में कटेगा तो ऑप्शन कहाँ तीन नंबर में है ना, एक सौ ग्यारह में, में काट दीजिए, आपका आंसर हो जाएगा एक सौ ग्यारह, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं का गुणनफल सात सौ बीस, उनका एच सी एफ चार है, संख्याओं का एलसीएम कितना होगा। देखिए कई बार पूछा है, एलसीएम कितना हो जाएगा आपको, ये हो गया सात सौ बीस, तो आप भी इसका आंसर उड़ा सकते हो, है ना। चलिए ये हो गया आपको कितना बार में कटेगा, अठारह चौके बहत्तर, एक सौ अस्सी हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा एक सौ अस्सी हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा एक सौ अस्सी हो जाएगा। दो संख्याओं का एच सी एफ चौदह है, उनका एलसीएम चार सौ नब्बे है, पहली संख्या सत्तर है, दूसरी संख्या कितना होगा। तो देखिए एलसीएम इंटू एच सी एफ, हमको लगता है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा आपको, पहली संख्या गुना क्या आपको दूसरी संख्या है। यहाँ पे एच सी एफ चौदह है और एलसीएम चार सौ नब्बे है, ये हो गया चार सौ नब्बे, ये हो गया चौदह, एक संख्या सत्तर है तो दूसरी संख्या कितनी होगी, यही पूछा है ना, यही पूछा आपको कितना होगा। अब चलिए देखिए, सात सत्ते उनचास, चौसत्तर कितना हो गया अट्ठानवे हो गया, अट्ठानवे इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका चार हो जाएगा। दो संख्याओं का एलसीएम नौ सौ नब्बे है और उनका गुणनफल निन्यानवे सौ है, तो उनका एचसीएफ कितना होगा, है ना। एचसीएफ हो गया गुना नौ सौ नब्बे एलसीएम हो गया बराबर कितना हो गया आपको निन्यानवे सौ हो गया। तो निन्यानवे सौ हो गया तो यहाँ से तो ये तीन को तो कटिए ही जाएगा ना, तो एचसीएफ कितना हो जाएगा आपका दस हो जाएगा, एच सी एफ दस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि दो संख्या तीन अनुपात चार के अनुपात में है, उनका एच सी एफ पाँच है, तो एल सी एम कितना ज्ञात कीजिए। तो अभी लिखाए थे एल सी एम बराबर अनुपात का गुणनफल, अनुपात का गुणनफल इंटू एच सी एफ। तो देखिए यहाँ से अनुपात दिया हुआ तीन और चार है, तीन गुना चार हो जाएगा, और एच सी एफ कितना दिया हुआ आपका पाँच दिया हुआ है, कितना होगा पाँच चौक बीस, पंचा कितना हो गया आपको और चार तिया बारह पंचे कितना हो जाएगा आपको साठ हो जाएगा। आंसर कितना हो जाएगा साठ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दो संख्या ग्यारह अनुपात तीन के अनुपात में यदि उनका एच सी एफ सात है तो संख्या ज्ञात कीजिए। संख्या के क्या चाहिए ग्यारह अनुपात तेरह, इसको यदि हम एच सी एफ से गुना करेंगे हमारा संख्या निकल जाएगा। ग्यारह सौ सतहत्तर हो गया, तेरह सत्तर कितना हो गया आपको इक्यानवे हो गया। सतहत्तर और इक्यानवे ऑप्शन नंबर दिया हुआ चार में राइट आंसर हो जाएगा आपका। आप देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ कि बारह बाईस ग्यारह चौवालीस का एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात कितना होगा, तो बाईस ग्यारह और चौवालीस का एलसीएम कितना होगा। तो सबसे पहले हम एलसीएम निकालते हैं, इसका कितना होगा। ग्यारह भी कटेगा चूंकि ग्यारह बाईस को कटा, बाईस भी कटेगा चौवालीस को कटा, एलसीएम आ गया चौवालीस आपका, फिर बाईस हो गया, ग्यारह हो गया, चौवालीस हो गया। इसका एचसीएफ कितना होगा, एचसीएफ का मतलब वो बड़ा से बड़ा संख्या जो सभी को काट दे, तो सभी को कौन काटेगा, ग्यारह कटेगा, एचसीएफ कितना हो गया ग्यारह हो गया। दोनों का अनुपात कितना होगा चौवालीस अनुपात ग्यारह, ये हो गया चार अनुपात एक हो जाएगा, चार अनुपात एक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपको चार हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से बताइए, पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं हम अगली वीडियो के साथ। Thanks for watching, जय हिंद।